नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो चलिए, इलेक्ट्रिक पावर में हम लोग एक तो आपका सबसे पहले कंसेप्ट पे हमने बात किया था, यानी कि कंसेप्ट आप उसे नाम दे सकते हैं, प्लस आप उसका थ्योरेटिकल पूरा का पूरा क्लास बोल सकते हैं, ठीक है। सेकेंड क्लास में मैंने आपके एक टाइप, यानी कि एक टाइप आपका, यानी कि फर्स्ट टाइप आपका जो आपके बिजली बिल से रिलेटेड जो न्यूमेरिकल्स बनते हैं उसको हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। और रेस्ट आपके आज जो है तीसरा क्लास जो आपके इलेक्ट्रिक पावर का अंतिम क्लास होगा, जिसमें सारे तीन से चार टाइप जो बचे हुए वो हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। मतलब आज का जो भी सेशन है पूरा का पूरा न्यूमेरिकल बेस्ड है और अच्छे मतलब लेवल एक बहुत शानदार होगा, ठीक है। चलिए, सवाल क्या बोला गया है कि आपके पास कोई एक इलेक्ट्रिक बल्ब है इज रेटेड 220 वोल्ट, जो आपके घरों में जो बिजली सप्लाई होती है जिस वोल्टेज में 220 का वोल्टेज सप्लाई होता है। तो ये कहा गया है कि आपके पास जो इलेक्ट्रिक बल्ब है रेटेड, यानी कि उसकी जो क्षमता है, रेटेड कहने का मतलब उसकी जो पावर है वो है 100 वाट। कब है? जब उसे 220 वोल्ट का वोल्टेज सप्लाई किया जा रहा है। तो आपसे ये कहा गया है when it is operated on 110 volt, मतलब जो आप वोल्टेज सप्लाई कर रहे थे 220 वोल्ट, अब आपने कर दिया है 110, यानी कि अगर आप देखें 220 से आपका वोल्टेज सप्लाई हो गया 110, मतलब सीधा क्या हो गया है, आधा हो गया है। तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं, एग्जाम में आपसे जो पूछा जा सकता है और एग्जाम में ये पूछा गया है, दूसरा ये जो आप क्वेश्चन देख रहे हैं यही क्वेश्चन है जहां आपको बोला गया था कि जो वोल्टेज सप्लाई की गई है कोई भी इक्विपमेंट लेकर के, चाहे बल्ब हो सकता है, मोटर हो सकता है, गीजर हो सकता है, एसी हो सकता है, फैन हो सकता है, कुछ भी, तो उसमें भी वोल्टेज की बैटरी हमने सप्लाई की थी एंड then उसकी सेम हमने इक्विपमेंट रखा, यानी कि ये फैन ही हमने रखा है, इस फैन को हमने भी वोल्टेज सप्लाई किया जिसकी कैपेसिटी थी 100 वाट। अब हमने क्या किया, इसी फैन को लिया है जिसकी कैपेसिटी 100 वाट है, अब हम इसको वोल्टेज जो सप्लाई कर रहे हैं आधा कर दिए हैं, या दो गुना किया जा सकता है, या तीन गुना किया जा सकता है, या एक बटा तीन गुना किया जा सकता है, कुछ भी किया जा सकता है। तो सवाल आपने समझ लिया है कि सवाल आपसे क्या बोला गया है। यहाँ पे सवाल को एक बार फिर से पढ़ते हैं, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक अच्छा स्टैंडर्ड है ये क्वेश्चन का। क्वेश्चन ये कहा गया था कि आपको कोई एक बल्ब दी गई है जिसकी कैपेसिटी 220 वोल्ट पे 100 वाट है। When it is operated on 110 volt the power consume will be, यानी अब जो पावर कंज्यूम करेगी, यानी जो बल्ब आपके पास ये था जिसकी कैपेसिटी कितनी थी, 100 वाट थी कैपेसिटी, ठीक है, कितनी कैपेसिटी थी, 100 वाट कैपेसिटी थी। लेकिन 100 वाट कैपेसिटी कब थी, जब आप वोल्टेज सप्लाई कर रहे थे 220 वोल्ट। इसका कहने का मतलब क्या है, आप इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस समझिएगा।
फिजिकल सिग्निफिकेंस कहने का मतलब ये है कि 220 वोल्टेज जब इसको मिल रहा था तब ये 100 वाट, या फिर कह सकते हैं जब आपके पास जो एनर्जी थी 100 जूल एनर्जी थी, कब? जब आप 220 रोटियां खा रहे थे। लेकिन अब क्या किया गया है, इसी बल्ब को अब 110 रोटियां दिया जा रहा है, यानी कि 110 वोल्ट दिया जा रहा है। तो अब आप इसकी कैपेसिटी बतलाई, यही आपसे सवाल पूछा गया है। ठीक है, सवाल अच्छे से आपने समझ लिया है पूरा। I don't think कि अब आपको इस सवाल में कहीं भी कोई दिक्कत होगा। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट एक और कंसेप्ट मैं आपको समझा दूं। हालांकि ये कंसेप्ट आपको पता है, आपने ओम्स लॉ में क्या पढ़ा था? ओम्स लॉ में आपने पढ़ा क्या था, जो वोल्टेज है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसकी, करंट की। यहाँ पे क्या कांस्टेंट होता है आपका आर। आर कांस्टेंट कहने का मतलब क्या है, उस वायर की मटेरियल कांस्टेंट होगी, उस वायर का लेंथ कांस्टेंट होगा, उस वायर का एरिया कांस्टेंट होगा। यानी कि ये फिजिकल स्टेट थी, मटेरियल एक कांस्टेंट था, एंड then आप टेम्परेचर, यानी फिजिकल स्टेट के साथ साथ क्या कांस्टेंट रखना पड़ रहा था, टेम्परेचर और उसकी मटेरियल को। यही था ओम्स लॉ, हमने यही पढ़ा था। तो इस ओम्स लॉ से आपको क्या समझ में आ रहा है कि अगर आप वोल्टेज को इंक्रीज करेंगे तो आपका करंट भी क्या होगा, इंक्रीज करेगा, करेगा कि नहीं करेगा। अगर आप वोल्टेज को डिक्रीज करेंगे तो करंट भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो अभी आप यहां पर इस क्वेश्चन में देखिएगा 220 वोल्टेज जो आप सप्लाई किए थे, अब आप इसको क्या कर दिए 110 वोल्टेज, यानी कि वोल्टेज आपने क्या कर दिया कम, कम कितना क्या है, आधा गुना कर दिया है। तो सिंपल सी बात है, अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ अगर वोल्टेज कम होगा तो करंट भी क्या होगा, कम होगा। सिंपल सी बात है, तो करंट भी कितना हो गया आपका, आधा गुना होगा कि नहीं होगा। ये अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ मैं आपको क्रिएट कर रहा हूं ये कंसेप्ट। और ये सिंपल सा फंडा भी है, मैंने आपको बतलाया था कि करंट कुछ नहीं है, करंट कंप्लीटली डिपेंड करती है आपकी वोल्टेज पे, आपको करंट कितना दूर ले जाना है। जैसे कि आपके कॉलोनी में जो सप्लाई हो रही है करंट, जैसे कि आपका ये एक कॉलोनी है छोटा सा जिसमें पांच घर है, अब इस पांच घर में जो करंट फ्लो कर रही है, इसके लिए जो वोल्टेज सप्लाई है, जो इस पोल से जो करंट लाया जाता है कितने वोल्टेज पे, 220 वोल्टेज पे। अब इसी एक कॉलोनी से लेके दूसरा कॉलोनी, तीसरा कॉलोनी, चार कॉलोनी, पांच कॉलोनी जब हो जाता है, या कह ले तो जब एक डिस्ट्रिक्ट इसकी हम जब बात करते हैं, एक जिला में जब करंट फ्लो होता है, तो इसके लिए हम जो करंट का फ्लो करवाते हैं किस वोल्टेज पे, तो ग्यारह हजार वोल्टेज का वायर पास किया जाता है। और जब इसी एक डिस्ट्रिक्ट से मिला करके दो डिस्ट्रिक्ट, तीन डिस्ट्रिक्ट, जब एक सिटी से दूसरे सिटी में हमें करंट फ्लो कराना है, जैसे झारखंड से बिहार, देन हम लोग एक लाख तैंतीस हजार वोल्ट का वायर से करंट को फ्लो कराते हैं। मतलब ये कि जितना दूर हमें करंट ले जाना है उतना ही अधिक हम लोग वोल्टेज जब तक इस्तेमाल नहीं करेंगे तब तक करंट फ्लो नहीं करेगा। तो यहाँ हम लोग वोल्टेज कम कर दिए तो सिंपल सी बात है आपका करंट भी यहाँ पर डिक्रीज करेगा। हालांकि करंट और भी चीजों पे डिपेंड करता है, जैसे कि रेजिस्टेंस पे भी, लेकिन यहाँ पे अभी आप ओम्स लॉ में वोल्टेज के कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे।
ठीक है, ये कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर है। <clears throat> देखिए ये क्वेश्चन ही ऐसा है कि इन सब चीज़ों पे आपकी जानकारी होगी तो एक्चुअल आप देखिए न्यूमेरिकल बना लेना कोई बड़ी बात नहीं, न्यूमेरिकल से क्या कंसेप्ट सीखना है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक बार मैं फिर से क्वेश्चन को जूम करूं और फिर से मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूं क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। क्वेश्चन क्या बोला गया है कि आपके पास कोई एक बल्ब है जिसकी कैपेसिटी कितनी है, 100 वाट की कैपेसिटी, यानी कि आपके पास जो बल्ब है ये कितने वाट की बल्ब है, 100 वाट की बल्ब है। 100 वाट की बल्ब है और जब आप इसे कितना वोल्टेज सप्लाई करते हैं, 220 वोल्ट, मतलब कि जब तक आप 220 वोल्टेज सप्लाई नहीं करते हैं तब तक इसकी कैपेसिटी 100 वाट होगी। अगर 220 वोल्ट से अगर इसको ज़्यादा मिल जाए 230 वोल्ट, तो ये बल्ब क्या हो जाएगी, फ्यूज हो जाएगी, क्योंकि इसकी कैपेसिटी 220 रोटी खाने की है। आप इस, आप इसे 221 वोल्टेज भी दे देंगे तो इस 220 तक ये 100 जूल तक ही काम कर सकता था। अब इस 221 आपने रोटियां खिला दी तो इसका पेट फट जाएगा, डाइजेस्टिव सिस्टम खराब, यानी कि ये बल्ब फ्यूज हो जाएगी। लेकिन अब आपने क्या किया है, इसके वोल्टेज को ही कम कर दिया है, यानी कि आपने 110 वोल्टेज कर दिया, यानी कि रोटियां आपने आधी कर दी है। तो जो काम कर रहा था भाई सिंपल सी बात है वो कम करेगा। अब कितना कम करेगा यही सवाल पूछा गया। देख सकते हैं कि जो 100 वाट है आपका, है ना, जो 100 वाट है बल्ब की क्षमता 220 वोल्टेज पे, तो आपसे पूछा गया है कि जब when it is operated on 110 volt the power consume will be, तो आपको पावर बतलाना है क्या हो जाएगा। तो इसको क्या बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, किस लॉजिक पे इस कंसेप्ट का यूज करेंगे, और ये आपके अभी लेटेस्ट 2024 की, ठीक है ना, एग्जाम को अगर आप देखेंगे, अभी अगर आप एनालिसिस करते हैं सारे एग्जाम की, तो 2024 में अभी बिहार का पेपर, बीपीएससी का जो पेपर हो रहा है, यहाँ पे सवाल पूछा गया था। तो चलिए इसके सवाल को हम लोग अटेम्प्ट करते हैं, कैसे बनाएंगे इस पे भी विचार करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पता चल गया है क्या आपको गिवन है, पावर गिवन है। पावर कितना गिवन है, तो 100 वाट गिवन है। कितना गिवन है, तो आपको 100 वाट पावर गिवन है। चलिए पावर आपको कितना दिया हुआ है, 100 वाट आपको पावर दिया हुआ, यहाँ क्लियर है। नेक्स्ट आपको क्या बोला गया है कि 100 वाट जो क्षमता है इसकी, जब आप वोल्टेज सप्लाई करते हैं कितना, 220 वोल्टेज। अब आपने क्या कर दिया है, वोल्टेज V2 मैं बोल रहा हूं इसको आपने आधा कर दिया, 110 वोल्टेज कर दिया है। तो अब आप इस बल्ब की हमें कैपेसिटी बतलाइए। तो आप यहां से सबसे पहले माइंड में ये क्रिएट करिए कि बात हो रही है किसकी, पावर की हो रही है, पावर की, और किससे रिलेट किया जा रहा है, वोल्टेज से रिलेट किया जा रहा है। अब आपको ये समझ में आ गया कि जो वोल्टेज है वो आपकी क्या हो जा रही है, आधी हो रही है, तो आपका करंट भी क्या होगा, आपका आधा होगा। ये कैसे होगा, अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ, ये मैंने अभी आपको समझाया है। अब आप हमें ये बतलाइए पावर का वोल्टेज से क्या रिलेशन है। कुछ फॉर्मूला मैंने बतलाया था, मैंने तीन फॉर्मूला आपको बतलाया है। एक P equals to V I मैंने बतलाया है, सेकेंड फार्मूला मैंने आपको बतलाया था P equals to V square upon R हो सकता है, क्योंकि I equals to V by R हो सकता है। और तीसरा फार्मूला मैंने आपको बतलाया था P equal to I square R। ये तीन फार्मूला हमने आपको बतलाया था।
लेकिन इन तीन फॉर्मूला में अगर आपसे पूछा जाए कौन कौन से फार्मूला को यूज करके इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता, तो देखिए इस दो फार्मूला से हम इस क्वेश्चन को बना सकते हैं और इसको मैं विथ प्रूफ भी कराऊंगा और इसे मैं क्यों नहीं बना सकता हूं ये भी मैं प्रूफ करूंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग सेकंड फार्मूला यूज करते हैं। ये बेस्ट अप्रोच होगा आपके एग्जाम में ये सॉल्व को क्वेश्चन को बनाने के लिए। P इक्वल्स टू क्या होता है, V स्क्वायर अपन आर। यानी अगर मैं बात करूं इस केस की, इस केस की अगर मैं आपसे बात कर रहा हूं, ये आपका केस वन होगा, ठीक है, और ये आपका केस टू होगा। क्लियर है? तो केस वन में अगर मैं आपसे पूछूं कि पावर कितनी होगी, तो पावर इस केस में क्या हो जाएगा, we square यानी V square upon R one होगा। लेकिन अब आप हमें ये बतलाइए, यहाँ जो आपने आर वन लिखा है केस वन के केस में, अब चलिए केस टू के केस की हम लोग बात करते हैं। केस टू में भी हम लोग निकालते हैं, केस टू ये होगा आपका, ठीक है। केस टू में अगर हम लोग पावर निकाले, पी टू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, V two square upon R two होगा, होगा बिल्कुल। अब हमें एक चीज ये बतलाइए कि केस वन में जो आपकी जो बल्ब है वो सौ वाट की ही है, हाँ सेम वही सौ वाट पे इसकी क्षमता कब होगी, जब आप इसे 220 वोल्टेज सप्लाई करेंगे। और क्वेश्चन में आपको यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन में आपको बोला गया है, कहीं भी ये नहीं बोला गया कि आपको दूसरा बल्ब यूज किया गया, यहाँ पे सेम बल्ब ही यूज किया गया। देखिएगा, an electric bulb is rated 220 volt and 100 watt when it is, किसी विद्युत बल्ब का अनुमतांक 220 वोल्टेज है। देखिए अनुमतांक कहने का मतलब ये है ना कि इसका मैक्सिमम ये खाने की क्षमता है, वोल्टेज है, इससे ज्यादा वोल्टेज दीजिएगा बल्ब फ्यूज हो जाएगा। तो इस मैक्सिमम 220 वोल्टेज में इसकी क्षमता 100 वाट है। जब इसे यानी कि सेम बल्ब है, यानी अगर बल्ब सेम है तो उसका रेजिस्टेंस सेम होगा। एक सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहां से आप इसको ये पकड़ेंगे, यानी आपको ये समझ में आ गया जो हम आर वन are to लिख रहे हैं ये कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये आर वन इक्वल्स टू क्या है, are to है, क्योंकि बल्ब सेम है, मटेरियल सेम है, रेजिस्टेंस सेम होगा उसका। क्लियर है? यानी R one equals to R two होगा। यानी कि हम पी वन की केस की बात करें तो आप इसको अब ऐसे लिख सकते हैं वी वन अपन are, और पी टू की आप वैल्यू क्या लिख सकते हैं, we to square upon are. ठीक है, यानी आर की वैल्यू तो यहाँ पे क्या हो गई आपकी कांस्टेंट हो गई। आर क्या हो जाएगा यहाँ पे कांस्टेंट। अगर आर कांस्टेंट हो गया तो आप हमें ये बतलाइए जो पावर है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी, पावर किसकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी, वोल्टेज की डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। वोल्टेज का क्या स्क्वायर का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। ठीक है ना, ये क्लियर है। तो यहां से अब कुछ चीजों का कैलकुलेशन करते चलिएगा और फाइनली एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पे पहुंचेंगे जो आपके एग्जाम में पूछा गया है और जहां से आप डायरेक्ट एग्जाम में अप्रोच लगाएंगे।
तो यहाँ से आपका केस वन का मैं अगर पावर लिखना चाहूँ तो P1 one equals to voltage कितना है, देखिए वोल्टेज 220 वोल्टेज है, तो कहीं भी मैं नंबर यूज नहीं करूंगा, मैं मैं लेके चल रहा हूं कि जो V1 है वो आपका क्या है, मतलब कि जो इनिशियल केस में जो 220 वोल्टेज है मैं V1 ले रहा हूं, और ये V2 क्या है 110 वोल्टेज, यानी कि अगर मैं कहूं तो V2 क्या हो गया आपका V1 का हाफ है, होगा कि नहीं होगा, यानी वोल्टेज आपका आधा किया गया था। तो P1 का अगर मैं लिखूँ तो यहाँ क्या मैं लिख सकता V1 square upon are. अगर मैं P2 की बात करूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पर V2 जो आप लिख रहे हैं ये V2 क्या है, ये V1 जो आपका था वोल्टेज उसका आधा था, यानी कि इसका स्क्वायर हो जाएगा, ये स्क्वायर यहाँ मैं नहीं लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिखूंगा, यानी कि V1 अपन टू का स्क्वायर अपन आर, ये हो गया क्या P2। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई अगर हम करते हैं तो क्या हो जाएगा, V1 का स्क्वायर अपन फोर आर, ठीक है। अब आप हमें एक चीज ये बतलाइए, ये जो V1 square upon are जो मिल रहा है ये इसके इक्वल होगा, यानी इसके इक्वल हो गया, यानी P1 हो गया। तो अब क्या वैल्यू आपका निकला है, यानी जो क्षमता हो गई है बल्ब की, जब आपने वोल्टेज को क्या कर दिया 110 वोल्टेज, यानी कि आधा कर दिया था, तो आपका जो क्षमता है वो एक बटा चार गुना हो गया था। यानी उस बल्ब की जो कैपेसिटी है, कौन सी बल्ब की, वही बल्ब जब आपने वोल्टेज को आधा गुना कर दिया था, 110 वोल्टेज कर दिया था, तो अब उसकी क्षमता कितनी हो गई है, जो उसकी क्षमता थी उसकी एक बटा चार, मतलब P2 की वैल्यू कितनी आएगी, उस बल्ब की क्षमता कितनी आएगी 110 वोल्टेज में, P1 कितना था उसका 100 था, और एक बटा चार इसका हम जब करेंगे तो 25 वाट, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कितना, 25 वाट। वेट करिए, इसको और हम एक बार क्लैरिफाई करेंगे। सबसे पहले इसके ऑप्शन को देखें कि 25 वाट कहाँ है, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। देखिए क्वेश्चन क्या है, फिर से मैं आपको समझा रहा हूं। यहाँ पे <clears throat> क्वेश्चन ये कहा गया था कि आपके पास कोई एक बल्ब है, ठीक है ना, सेम बल्ब की बात की गई, यहाँ पे बल्ब को चेंज नहीं किया गया था, इसलिए मैंने रेजिस्टेंस को चेंज नहीं किया गया, ठीक है ना। ये आपके पास बल्ब है, क्लियर। अब क्या किया गया, इस बल्ब को, यहाँ बल्ब के बारे ये बतलाया गया कि इसकी कैपेसिटी कितनी है, 100 वाट कैपेसिटी है। जब आप इसे 220 वोल्टेज सप्लाई करते हैं, तो मैंने मान लिया है 220 वोल्टेज को V1, clear. अब वही बल्ब है आपके पास, यही बल्ब है आपके पास। अब आपसे बोला गया गया कि इसकी जो वोल्टेज है वो कर दी गई है 110 वोल्टेज, तो 220 का आधा कर दिया गया, यानी कि मैंने कहा, मैंने ये कहा कि जो V2 है वो क्या हो गया आपका, V1 का हाफ हो गया, यही है ना। V2 इसकी वोल्टेज जो सप्लाई है वो क्या हो गई, आधी हो गई है। तो अब आपसे पूछा गया कि इसका पावर क्या होगा।
तो हमें पता है ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या पता है कि जो भी होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई होता है। तो जो वोल्टेज है, आपने अगर वोल्टेज को आधा कर दिया है तो करंट भी क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा। अगर आप वोल्टेज को दो गुना करेंगे तो करंट भी दो गुना होगा अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ। हमने ये तीन फार्मूला यूज किया है, पावर का पहला, दूसरा और तीसरा। इसमें से हमने दूसरा फार्मूला उठा करके इस क्वेश्चन को बनाया है और मैंने बोला है कि इस तीसरे से भी क्वेश्चन बनेगा, पहले से नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा उस पर भी विचार करेंगे। पहला समझिए कि इस जो अप्रोच को आप समझे हैं कि नहीं। तो ये वाला जो केस है आपके पास, इस केस की अगर हम बात करें तो ये आपका केस वन है, ठीक है। ये क्या है आपका केस वन है। केस वन कहने का मतलब ये कि ये जो आपका केस वन है और ये आपका केस टू है। इस केस में आप हमें पावर बतलाइए, तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, बी स्क्वायर अपन आर. ये रहा formula, V square upon R, ये है आपका फॉर्मूला। यानी इसकी वोल्टेज क्या है, we one मैंने ले लिया है, तो V one square upon R one आप लिखेंगे। और इस केस में पी टू क्या होगा आपका, इस केस में पी टू क्या होगा, V two square upon R two होगा। लेकिन ये are to और आर वन क्या होगा, इक्वल होगा, क्योंकि ये आर वन और are to क्या होगा आपका, इक्वल होगा, क्योंकि बल्ब सेम है तो रेजिस्टेंस वैल्यू कांस्टेंट होगा। नेक्स्ट, तो अब आप बतलाइए जब आपका आर कांस्टेंट हो गया तो जो पावर है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वोल्टेज हो गया, वोल्टेज का स्क्वायर का। तो फर्स्ट केस में आपका पावर कितना है, V one square upon R, यानी इसका वैल्यू आपको कितना दिया हुआ था, सौ वाट दिया हुआ था, ठीक है, यही दिया हुआ था। P2 का हमने वैल्यू निकाला, P2 का वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, V two square upon R करेंगे। अब V2 का वैल्यू क्या है, हमें पता है कि हमने वोल्टेज को हाफ कर दिया, तो इस V2 को हम यहाँ पर पुट करेंगे, तो यहाँ मैंने पुट कर दिया है V1 by two का स्क्वायर अपन आर. इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो जो इसकी कैपेसिटी आ रही है उसका एक बटा चार कैपेसिटी हो जाएगा, यानी 100 वाट का एक बटा चार पच्चीस वाट। होप सो आप समझ गए होंगे चीजों को बहुत ही अच्छे से। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन यही क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, लेकिन अब उसका पूछने का तरीका बस। अच्छा, अगर अब आपके माइंड में ये भी बात आ रहा है कि दूसरा फार्मूला वाला भी कंसेप्ट बतला दीजिए कि हम दूसरे फार्मूला से कैसे बनाएंगे, देखिए उससे भी बनेगा, क्योंकि फिजिक्स है, यहाँ पर रटना कुछ नहीं है, और जब रटना नहीं है तो चीज़ें सब कुछ आसान हो जाती है। देखिए क्या है, तीसरे सवाल पे आप तीसरा फॉर्मूला पे हम लोग बात करेंगे, यानी तीसरा आपके पास क्या फॉर्मूला है, तीसरा फॉर्मूला है P equal to I square R. अब इसका कंसेप्ट को समझिए, P equal to I square R मतलब यहाँ पे आर क्या है आपका कांस्टेंट है इस क्वेश्चन में, है ना, बल्ब सेम है और बल्ब हमेशा इक्विपमेंट एक ही लिया जाएगा, आर कांस्टेंट किया जाएगा। यानी कि पावर आपकी क्या आ रही है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करंट की आई स्क्वायर की। वहां पे क्या आ रहा था, पावर भी स्क्वायर का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा था, ठीक है।
अब देखिए पावर जो है आई का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो मुझे ये बतलाइए, अभी मैंने आपको अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ क्या बतलाया था कि जो आपकी वोल्टेज है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होती है, करंट की। यानी क्या कि आपकी अगर वोल्टेज क्या हो गई है, आधी हो गई, इस क्वेश्चन में तो आधी हो गई है भाई, अगर आधी हो जाएगी तो करंट भी क्या हो जाएगा आपका, आधा हो जाएगा, हो जाएगा ना। यानी कि अगर यहां से अगर मैं बनाना चाहूं तो इस केस, इस केस में मैं सबसे पहले यहां पर यूज करूंगा पी वन इक्वल्स टू क्या होगा आपका, I square one R one होगा, आर वन तो कांस्टेंट है, इस केस में पी टू मैं निकालूंगा तो क्या हो जाएगा, I two square R two. अब R one equals to R two है तो ये आपका R one equals to R two equals to R हम लिखेंगे, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिएगा पी टू की वैल्यू निकालते हैं। पी टू के केस में आपका जो आई टू है, अब आई टू क्या होगा, देखिए ध्यान से समझिएगा, आपने क्या किया है, वोल्टेज को आधा किया है तो करंट क्या हो गया आपका, आधा हो गया, यानी कि आई टू क्या हो जाएगा आपका, आई टू क्या हो जाएगा, जो आपका इनिशियल करंट है उसका आधा हो जाएगा, आई टू का स्क्वायर इंटू ये are to हो गया। अब are to ना लिख करके अब R one equals to R two का वैल्यू are लिख सकते हैं आप, यानी कि पी टू इक्वल्स टू आप इसको सिंप्लीफाई करिए तो I one square upon four into R one भी लिख सकते हैं क्योंकि R two equals to R one है, ठीक है, इसको आर हटा दीजिए। तो अब देखिए क्या आप पी वन यहाँ पे लिख सकते हैं, पी टू इक्वल्स टू ये I one square और आर वन जो है ये आपका, ये क्या पी वन के बराबर है, पी वन अपन फोर। तो बात वही आया है कि आपकी जो कैपेसिटी है वो एक बटा चार गुना ही हो जाएगी, यानी कि सौ बटा चार है तो यानी पच्चीस वाट। समझ में आ गया। अब देखिए ये फॉर्मूला हम क्यों यूज नहीं कर सकते हैं, P equals to V I, इसको देखिएगा P equals to V I, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में आपका कांस्टेंट क्या है, रेजिस्टेंस कांस्टेंट है, और यहाँ आप, आप वोल्टेज को क्या कर रहे हैं, आधा कर रहे हैं, तो करंट भी क्या होगा आपका, आधा होगा। तो अब बताइए क्या एक इक्वेशन में आपका यहाँ पर आप दोनों वेरिएबल है तो कैसे ये पॉसिबल है, क्या इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, सिंपल सा लॉजिक है। तो आपका पास एक कांस्टेंट होना चाहिए, यहाँ पर कोई भी कांस्टेंट होगा नहीं इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो होप सो आप समझ गए होंगे इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से। अब चलिए हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो ये अभी हमने डिराइव किया ना एक बटा चार, वही डेरिवेशन आपसे डायरेक्ट एग्जाम में आपसे पूछा गया। देखिए ये सब लेटेस्ट क्वेश्चन है आपके एग्जाम का, अभी तक अगर रेलवे के पेपर में देखेंगे तो इस लेवल का क्वेश्चन नहीं बनाया है, और अब आप होप सो कि आपको शायद कहीं मिले भी नहीं इस तरह का क्वेश्चन। और देखिए मिल सकता है क्योंकि किताबें में ये क्वेश्चन है तो किताबों से बिल्कुल बताया जा सकता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये कंसेप्ट को समझना, क्योंकि इतना आसान नहीं है ये क्वेश्चन को एग्जाम में अप्रोच कर लेना विदाउट प्रैक्टिस। अगर आपके पास प्रैक्टिस होगा तो ही इस क्वेश्चन को फटाक से कर पाइएगा। अब देखिए फटाक से करने का बस सिंपल था यहाँ पर। अब आपके मन में भी आ रहा होगा कि सर कैसे फटाक से हम इसको यूज़ करेंगे।
तो आपको ये पता था डायरेक्ट कि आपका वोल्टेज हो गया है हाफ, ठीक है। क्वेश्चन में कुछ भी किया जा सकता है, दो गुना, तीन गुना, चार गुना, कुछ भी किया जा सकता है। पावर आपको बोला गया था सौ वाट है। अब आपसे पूछा गया था कि जब आप वोल्टेज को आधा कर देते हैं तो आप हमें पावर बतलाइए क्या होगी बल्ब की। तो अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ आप डायरेक्ट यूज करेंगे कि अगर V, अगर V by two होता है, आधा होता है, तो करंट भी आपकी आधा हो जाएगा। तो क्लियर है भाई, P इक्वल्स टू क्या होता है, V square upon R, R यहाँ पर कांस्टेंट है तो P directly proportional to V square है। हाँ, P directly proportional to V square है। P1 की अगर बात कर ले तो V1 का स्क्वायर हो जाएगा, और P2 की बात करें तो ये क्या हो गया है आपका, जो इनिशियल वोल्टेज है उसका आधा हो गया है, यानी इसका आधा करेंगे तो क्या हो जाएगा, V one square upon four. तो यानी जो आपकी पावर है वो क्या है, एक बटा चार गुना हो गया। तो जो गिवन है उसको आप एक बटा चार से चार से डिवाइड करेंगे। इस तरह से आप अप्रोच ले सकते हैं। अगर आप नहीं समझे, देखिए ये सब प्रैक्टिस होगा, मैं फिर से एक बार इसको और थोड़ा सा ईजी करता हूँ। तो पावर आप जब निकालेंगे, ये आप यहाँ तक क्लियर है कि आपका करंट आधा हो जाएगा जब आप वोल्टेज को आधा करेंगे, ठीक है। P directly proportional to V हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे, सिंपल P1 निकाल लेंगे। आप क्या करेंगे, V1 square upon R करेंगे। अब नेक्स्ट आप P2 निकालिए, ये आपका कितना दिया हुआ था, 100 वाट आपको दे दिया हुआ था क्षमता। P2 आप आराम से निकालेंगे, V2 square upon R। V2 क्या हो गया आपका, V2 आपका आधा हो गया है, सेकेंड केस में वोल्टेज आधा हो गया, तो V1 जो इनिशियल है उसका आधा कर दिया गया है, तो इसको आप आधा लिख देंगे इस प्रकार से बटे आर। तो अब हो गया V1 square upon four R, ये पूरा वैल्यू आपका इनिशियल वैल्यू दे दिया गया एक बटा चार, ठीक है। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन सेम कंसेप्ट है, उस पर करेंगे, अब और भी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। देखिए इतना डिटेल इसीलिए कि वो छात्र जो कभी न्यूमेरिकल नहीं बनाया है, जो डरते हैं, फिजिक्स कमजोर है, उसके लिए भाई। बाकी एक बार ही आप देखेंगे तो चीज़ें क्लियर हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेम पैटर्न पे क्वेश्चन है आपका, ये देखिए। अब इसको तो आप डायरेक्ट बना लेंगे क्योंकि अभी आप इस क्वेश्चन को बना करके आ रहे हैं। आपसे बोला गया है if the potential difference between the ends of a fix resistor, देखिए यहाँ पर बोल दिया गया फिक्स रजिस्टर, यानी आपकी आर क्या हो गई, कांस्टेंट हो गई है यहाँ पे, इज हाफ. आपको बोला गया है इफ द पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि भी क्या कर दिया गया, हाफ कर दिया गया है। सेम क्वेश्चन है, the electric power will become, यानी कि पावर क्या हो जाएगा। कहने का मतलब ये है, इस क्वेश्चन को मैं आपको यहाँ पर समझा दूं। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है आपसे कि आपके पास कोई भी एक इक्विपमेंट है, ठीक है, मैं इक्विपमेंट बल्ब को ही ले रहा हूं ताकि चीजें समझ में आ सके आपको, जिसकी रेजिस्टेंस क्या है, आर है, इसकी कुछ पावर है पी है, मैं P1 लिख रहा हूं। अब हमें ये, अब इसकी जो वोल्टेज सप्लाई जब करते हैं V voltage, V1 voltage, तब इसकी पावर P1 है। अब इस केस में क्या किया गया है, इस वोल्टेज को, वोल्टेज जो सप्लाई है इसका V2 जो है इसको आधा कर दिया गया, ठीक है ना।
तो और इसका रेजिस्टेंस वैल्यू तो आर ही होगा, तो आपसे पूछा गया है इसकी पावर क्या होगी। तो सेम कंसेप्ट आप यूज करेंगे, आप क्या यूज करेंगे, पावर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होता है, we square का होता है। पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होगा, we square का। कैसे, पी इक्वल्स टू क्या होता है, we square upon are होता है। आर यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट है, तो P directly proportional to V square होगा। इस केस में आप पावर क्या होगा, इस केस में अगर आप पावर निकालना चाहें, यानी कि पहला केस में आपका पावर क्या आएगा, इस बल्ब की जो 100 वाट दी गई है, यानी P one equals to क्या आएगा, V one square upon R आएगा, जिसका वैल्यू आपको दे दिया गया 100 वाट। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ पिछले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, लेकिन यहाँ पर आपसे कोई वैल्यू नहीं दिया गया, इसलिए मैं वैल्यू यहाँ नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। We square upon are होगा। अब आइए इस केस में अगर हम पावर निकालना चाहिए, इस केस में P2, तो P2 क्या होगा, V two square upon R. V two की वैल्यू क्या है, we one बटे दो, यानी कि P two equals to क्या हो जाएगा, we one बटे दो का स्क्वायर अपन आर. तो P2 की वैल्यू क्या आ जाएगी, we one square, एक मिनट, we one square बटे फोर are. अब we one square बटे फोर are की वैल्यू कितनी है, तो P1 है। तो P2 two equals to क्या हो जाएगा आपका, P2 two equals to क्या हो जाएगा आपका, P1 अपन फोर हो जाएगा। यानी जो कैपेसिटी है इसकी, ये क्या हो जाएगी, जो इनिशियल कैपेसिटी थी उसकी एक बटा चार गुना हो जाएगी, ठीक है। तो क्वेश्चन समझ में आया। तो ऑप्शन में देखिए यहाँ दिया हुआ है जो विद्युत शक्ति है वो क्या हो जाएगी, वन फोर्थ हो जाएगी, ठीक है। होप सो आपको चीज़ें समझ में आ रही होगी अब। तो ये क्वेश्चन देखिए इस तरह से आपके पूछे गए हैं। तो एक तो आपका ये डायरेक्ट इस तरह से ही पूछा जा सकता है और न्यूमेरिकल बेस्ड पे आपको नंबर वैल्यू दे करके भी पूछा जा सकता है यहाँ पे। तो हर तरह से आप अपने आप को तैयार रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ मैंने आधा गुना किया है, एग्जाम में हो सकता है आपका दो गुना भी किया जा सके, तीन गुना भी किया जा सकता है, चार गुना भी किया जा सकता है, है ना। मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि आपके एग्जाम में ये भी हो सकता है कि यहाँ पर जो आपकी जो पोटेंशियल डिफरेंस है इसे हाफ किया गया हो सकता है, इसे टू टाइम्स किया जा सकता है, दो गुना किया जा सकता है, एक बटा तीन गुना किया जा सकता है, तीन गुना कुछ भी करके आपसे पूछा जा सकता है आपके बारे में, पावर के बारे में। चलिए अब अगले टाइप पे चलते हैं। ये और भी शानदार सवाल है, बहुत ही शानदार सवालों में से ये एक सवाल है ये आपका। सवाल क्या है, सवाल को समझते हैं। आपसे पूछा गया है how many 132 ohm resistor in parallel are required to carry 5 ampere on a 220 volt line. मतलब क्या कि 132 ओम का प्रतिरोध, ऐसे कितने प्रतिरोध, मतलब कि जो रजिस्टर की आप बात कर रहे हैं एक रजिस्टर की वैल्यू 132 ओम है, ऐसे 132 ओम के कितने रजिस्टर को आप पार्श्वक्रम, पार्श्वक्रम कहने का मतलब है पैरेलल यानी कि समानांतर में जोड़ेंगे, जिससे आपको 220 वोल्टेज का बैटरी कनेक्ट करना है, जिससे 5 एम्पियर का करंट वहां से प्रवाहित होगी। क्वेश्चन क्या है इसको मैं समझाता हूं, एक बार फिर से क्वेश्चन को पढ़ते हैं, ठीक है, क्वेश्चन को पढ़ते हैं एक बार फिर से, हिंदी में पहले पढ़ते हैं। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है, 132 ओम प्रतिरोध के कितने प्रतिरोधकों को पैरेलल में, समानांतर में, पार्श्व क्रम में संयोजित करें कि 220 वोल्ट के विद्युत स्रोत से संयोजन से 5 एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो। समझ में आया? आपसे क्या क्वेश्चन पूछा है आपको ये समझ में आया कि नहीं आया, हमें ये बतलाइएगा। इंग्लिश वाले क्वेश्चन पढ़ लेंगे, अब हम इसको थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं इस क्वेश्चन को ही, ठीक है ना, तो ज़्यादा बेस्ट होगा। आपसे ये बोला गया है कि आपके पास जो एक रजिस्टर है, एक वायर जो एक रजिस्टर है जिसकी वैल्यू 132 ओम है, ऐसे कितने रजिस्टर होंगे जिसकी वैल्यू कितनी होगी, 132 ओम ही होगी, ठीक है ना। ऐसे कितने रजिस्टर हैं जिसकी वैल्यू 132 ओम ही होगी, ये फिक्स है, क्योंकि देखिए क्वेश्चन फिर से आप पढ़िएगा, how many 132 ohm register, 132 ohm प्रतिरोध के कितने प्रतिरोधक है, यानी कि जो रजिस्टर है उसकी वैल्यू आपको सेम फिक्स कर दी गई है, और इसको बोला गया है कि समानांतर क्रम में ऐसे कितने प्रतिरोध को जोड़ेंगे, ठीक है ना, ऐसे कितने प्रतिरोध को जोड़ेंगे जिसको 220 वोल्टेज सप्लाई करने पे 5 एम्पियर का करंट फ्लो करेगा, ये आपसे पूछा गया। यानी कि ऐसे कितने रजिस्टर होंगे, दो रजिस्टर होंगे, तीन रजिस्टर होंगे, चार होंगे, पांच होंगे, छह होंगे, सात होंगे, ऐसे कितने रजिस्टर होंगे, ये आपसे यहाँ पर वैल्यू निकालना है। तो ये कैसे आप निकाल सकते हैं, बहुत इजी सवाल है, बहुत ही इजी सवाल है। देखिए आप आपको इसके कंसेप्ट को पहले समझिए। देखिए आपको मैंने बतलाया था पैरेलल के केस में क्या, समानांतर श्रेणी के केस में क्या बतलाया था आपको, इस प्रकार से आप याद करिए, मैंने आपको बतलाया था, यहाँ से आपको वोल्टेज मैंने सप्लाई की थी, भी वोल्टेज, यहाँ पर आर आर दोनों की वैल्यू आर सेम थी, पहले मैं अलग करता, आर वन हो गया, ये are to हो गया। इस केस में आप आर इक्विवेलेंट कैसे निकाल रहे थे, जब दो रजिस्टेंस था तो मैंने बोला था कि मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे दोनों को ऐड कर देंगे, ये आपका आर इक्विवेलेंट आ गया था, ठीक है ना, आ गया था। देन अगर यहाँ पे तीन रजिस्टेंस अगर हो जाता था इस प्रकार से, एक और रजिस्टेंस आ जाए, तो यहाँ पे आप कैसे निकालते थे, one by R equivalent one by R one plus one by R two plus one by R three, यहाँ से जो वैल्यू आता था one by R equivalent, then उसको पलट देते थे, फिर आर इक्विवेलेंट निकल जाता, ठीक है। इस पर हमें दिलचस्पी नहीं है, लेकिन इसका रिवीजन कराने पे मुझे दिलचस्पी था बस। अब आइए इसके मेन मुद्दे पे, इस क्वेश्चन के मुद्दे पे, ये क्लियर है। अब हम क्या कर रहे हैं, ये जो आर वन are to हमने लिया, अब हम क्या कर रहे हैं, रेजिस्टेंस सेम कर दे रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन में क्या है, 132 ओम सेम रजिस्टर है, 132 ओम के जगह हो सकता है 146 कर ले यूज, जो भी यूज कर ले डाटा के अकॉर्डिंग।
लेकिन वो एक सेम रजिस्टर ही यूज करेगा। तो इस केस में आपको मैंने बतलाया था क्या आगे आर इक्विवेलेंट आप कैसे निकालेंगे। तो पहले इसको बेसिक जो फंडा है, दो रजिस्टर है तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे को ऐड करेंगे तो क्या आएगा आर बाई टू। जिसका हमने बेसिक जो फंडा निकाला था, ट्रिक कह सकते हैं या कॉन्सेप्ट कह सकते हैं, कि जब आपका if R one equals to R two equals to R three dot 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 R N equals to अगर आर ही होगा, यानी कि जितना भी रजिस्टर हो सबकी रजिस्टेंस वैल्यू अगर सेम होगी तो जो आर इक्विवेलेंट होगा वो आर अपन एन हो जाता था। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर दो रजिस्टेंस है जिसकी वैल्यू रजिस्टेंस कितनी आर है, तो यहाँ मैंने लिख दिया आर कितना है, दो है, तो आर बाई टू इसका रजिस्टेंस वैल्यू आएगा। देखिए आर बाई टू आ गया, क्लियर है। चलिए अब इसको हम रब करते हैं, अब इसके क्वेश्चन पे चलते हैं, क्योंकि देखिए ये सब चीज़ को रिवीजन करते चलेंगे तो आपका पीछे वाला चीज़ भी रिवीजन होते चलेगा, जो बेस्ट पार्ट होगा यहाँ से क्लास का आज का। आज का क्या है, मैंने सारे क्लास में ऐसे ही करवाया है। तो देखिए यहाँ से क्या है, we voltage आपने सप्लाई किया है, यहाँ से आपका कितना निकला है, I current निकला है। लेकिन आपको पता है जो समानांतर श्रेणी है पैरेलल के केस में क्या होता है, करंट यहाँ पे क्या होता है अलग डिस्ट्रीब्यूट कर जाते हैं, पता है आपको। यानी यहाँ से आपका कितना करंट फ्लो करेगा, आई टू करंट फ्लो करेगा, यहाँ से आपका I one current flow करेगा, यहाँ से भी आपका I one current flow करेगा, यहाँ से आई टू करंट फ्लो करेगा, एंड then फिर यहाँ पे आपका I current आ जाएगा और इंटर फिर आपका I current यहाँ से एंट्री कर जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या समझ में आया पहले हमें ये बतलाइएगा। आप यहाँ से आप आर इक्विवेलेंट का फॉर्मूला पूरे मुझे ये बतलाइए कैसे निकालते थे, R equivalent equals to R upon N, यानी कि यही फॉर्मूला से ही इस क्वेश्चन को हमें बनाना है, यानी कि कितना रजिस्टर है सेम रजिस्टेंस का। और क्वेश्चन भी देखिए यही बोला गया है आपसे, 132 ओम का कितना, how many, 5 ampere का करंट है, 220 वोल्टेज है, यानी कि यहाँ पर आपको जो वोल्टेज सप्लाई कर दिया गया है 220 वोल्टेज सप्लाई कर दिया है, करंट जो दिया गया है 5 एम्पियर करंट दिया गया है। ठीक है, अब आइए इसको क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करेंगे, इसके इस पे हम लोग काम करते हैं। अब मेन हमें इसके क्वेश्चन पे दिलचस्पी है, क्या आप हमें बतला सकते हैं, क्या आप मुझे बतला पाइएगा इस क्वेश्चन में, आप हमें ये बतलाइए कि अगर मैं अगर अगर यहाँ आपको रजिस्टेंस का वैल्यू तो दिया हुआ नहीं था इस क्वेश्चन में, हाँ अच्छा रजिस्टेंस का वैल्यू आपको एक सिंगल रजिस्टर का जो भी मतलब रजिस्टर है यहाँ पे कितना है उसका 132 ओम है, है ना, यही दिया हुआ 132 ओम दिया हुआ, देख सकते हैं क्वेश्चन में 132 ओम दिया हुआ। तो आप एक काम करिए, मुझे नहीं पता कि कितने ऐसे 132 ओम के रजिस्टर हैं, ठीक है, तो मैं आर इक्विवेलेंट क्या निकाल सकता हूं? यस बिल्कुल निकाल सकता हूं। अगर मैं आर इक्विवेलेंट निकाल दूं, आर मुझे पता है क्योंकि आर की वैल्यू आपको दे दी गई है ना 132 ओम, तो अगर आप आर इक्विवेलेंट निकाल लेंगे तो आप एन तुरंत निकाल लेंगे। तो आर इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे? ओम्स लॉ से। V इक्वल्स टू क्या होता है? I R. ये आर क्या था आपका? आर इक्विवेलेंट था। तो आर इक्विवेलेंट क्या होगा यहाँ पे? V अपन आई होगा, होगा कि नहीं होगा? V का वैल्यू आपको पता है 220 करंट का वैल्यू पता है, यस पाँच ओम, तो पाँच चौके बीस, पाँच चौके बीस, यानी कि आर इक्विवेलेंट क्या है, चौवालीस ओम। इसका कहने का मतलब क्या है समझिएगा, इसका कहने का मतलब ये है कि ये जो ऐसे 132 ओम का जो रजिस्टर यहाँ पर लगेगा, मुझे नहीं पता अभी तक कितना लगेगा, इसका जो इक्विवेलेंट आएगा वो कितना आएगा, 44 ओम आएगा। अब ऐसे कितने लगेंगे उसको अभी हम लोग प्रूव भी करते हैं आपको। देखिए आर इक्विवेलेंट निकल गया, यानी कि आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू हमें क्या पता है, आर अपन एन होता है, ठीक है ना, हमें पता है आर अपन एन होता है। तो अब यहाँ से हम एन की वैल्यू निकाल सकते हैं, आर अपन आर इक्विवेलेंट. तो आर की वैल्यू कितनी है, 132 अपन आर इक्विवेलेंट कितना आ गया, 44, 44 तिया, यानी ऐसे कितने रजिस्टर हमें यूज करने हैं, तीन रजिस्टर। अब देखिए मैं तीन रजिस्टर यूज करता हूं और आर इक्विवेलेंट 144 निकालता हूं। मुझे अब पता चल गया है ये कि कितने रजिस्टर है मेरे पास, तीन रजिस्टर है 132 ओम के, इस प्रकार से, ठीक है। इस प्रकार से मेरे पास कितने रजिस्टर है, तीन रजिस्टर है। यहाँ से आपको जो वोल्टेज सप्लाई किया गया है कितना, 220 वोल्टेज का वोल्टेज सप्लाई किया गया है। ये आपका कितना है 132 ओम, ये कितना है 132 ओम, और ये कितना है आपका 132 ओम। यहाँ से 5 एम्पियर का करंट फ्लो करेगा, यहाँ से आपका फिर करंट डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, इस पे उतना दिलचस्पी हमें नहीं है। अब हमें निकालना है इसका आर इक्विवेलेंट, तो आर इक्विवेलेंट क्या आप निकाल सकते हैं, one upon R equivalent equals to क्या होगा, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. ये प्रोसेस है, लेकिन हमें पता है कि जब आर की वैल्यू सेम होती है तो आर इक्विवेलेंट कैसे निकलता है, आर अपन एन हो जाता है। तो आर की वैल्यू कितनी है, 132 है, और डिवाइड कितने रजिस्टर है, तीन है, ये हमें पता है। तो तीन से जब डिवाइड करेंगे तीन चौके बारह, तीन चौके बारह और तीन चौके बारह, यानी कि चौवालीस ओम। तो आर इक्विवेलेंट कितना आया, चौवालीस ओम। देखिए यहाँ पे भी आर इक्विवेलेंट आपका चौवालीस ओम आया था। समझ में आया क्वेश्चन की नहीं आया? फिर से इसको हम लोग अटेम्प्ट करते हैं क्वेश्चन को, हालांकि दूसरा क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएगी। देखिए क्या किए था, मैं इसको बस यहाँ रिकॉल रिवीजन करवा दे रहा हूँ, अटेम्प्ट नहीं करेंगे क्योंकि क्वेश्चन दूसरा लेंगे, अभी दूसरा क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन ये बोला गया था आपसे क्या, चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आपसे क्या बोला गया है, चलिए क्वेश्चन ये बोला गया था आपसे कि 132 ओम का रजिस्टर हम कितना यूज करेंगे, ठीक है ना, 132 ओम का रजिस्टर हम लोग कितना यूज करेंगे, कौन से कॉम्बिनेशन होनी चाहिए हमारे पास सीरीज कॉम्बिनेशन में, कि आप 5 एम्पियर करंट फ्लो करो और उससे 220 वोल्टेज का आप बैटरी से उसे कनेक्ट करेंगे, तो ऐसे आप कितने रजिस्टर कनेक्ट करेंगे ये आपसे पूछा गया था। तो हमने पता है कि हमें क्या करना था, हमें ये पता था कि आर जो पैरेलल का केस में हमें क्या पता है कि आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू क्या होता है, आर अपन एन होता है, ठीक है। हमें पता है कि पैरेलल के केस में जो आर इक्विवेलेंट होता है वो आर अपन एन होता है। तो अगर आर की वैल्यू आपको दे दी गई है 132 ओम और अगर आप आर इक्विवेलेंट निकाल लें तो क्या आपका क्वेश्चन नहीं बन जाता? V equals to क्या होता है? I R होता है। ये आर क्या था? आर इक्विवेलेंट है। तो आर इक्विवेलेंट हमने यहाँ से निकाल लिया, V अपन आई किया, ठीक है। V का वैल्यू है 220, करंट फ्लो किया 5, 5 यानी कि 44 ओम जो है आर इक्विवेलेंट है। यानी कि जो भी रजिस्टर होंगे, जितनी भी रजिस्टर होंगे उसका जो आर इक्विवेलेंट आएगा वो 44 ओम आएगा। तो अब देखिए यहाँ से हमने एन निकाल लिया आराम से, इस फॉर्मूला को एन इधर ले गया, आर अपन आर इक्विवेलेंट कर दिया हमने। आर के वैल्यू एक सौ बत्तीस बटे चौवालीस यानी कि तीन, यानी ऐसे तीन एक सौ बत्तीस ओम के तीन रजिस्टर होंगे जिसको आप 220 वोल्टेज से कनेक्ट करेंगे तो 5 एम्पेयर करंट फ्लो करेगा, ठीक है। होप सो क्लियर होगा आपका यहाँ पे। चलिए अब चलते हैं दूसरे सवाल। देखिए दूसरा सवाल भी सेम सवाल है, थोड़ा सा और इसको टिपिकल किया गया है सवाल को, बस यही काम है और उसमें कुछ नहीं किया गया। कंसेप्ट सेम लॉजिक यही यूज होगा, बस सवाल थोड़ा सा टिपिकल किया गया, ध्यान रखना है आपको। ये आपका लॉजिक तो यूज होगा जो अभी हम लोगों ने यूज किया, इसका भी यूज है, लेकिन थोड़ा सा आपका माइंड को चेक किया जाएगा कि आप कितने एक्टिव है और कितना थोड़ा सा और अंदर जाकर के चीज़ों को सोच सकते हैं, बस यही काम है यहाँ पे। चलिए चलते हैं हम लोग उसके सवालों पे कि क्या सवाल आपसे पूछा गया है। सवाल देखते हैं, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर ऐसे सवाल आएंगे तो मैक्सिमम स्टूडेंट जो प्रैक्टिस नहीं करके जाएंगे वो अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। क्वेश्चन क्या बोला गया है? क्वेश्चन आपसे ये बोला गया था, क्या क्वेश्चन आपसे बोला गया है कि सेवरल, ठीक है ना, several electric bulb, several electric bulb, यानी कि आपसे बोला बोला जा रहा है कि सेवरल इलेक्ट्रिक बल्ब, यानी कि कितना इलेक्ट्रिक बल्ब नहीं पता, यानी आपको एन का वैल्यू निकालना है। Several electric bulb design to be used on a 220 volt electric supply. बहुत सारे बल्ब है जिसको 220 वोल्टेज की क्या है सप्लाई की जा रही है voltage. We are rated 100 watt, यानी कि 100 वाट का बहुत सारे bulb. How many lamps can be connected in parallel, यानी कि कितने 100 वाट के बल्ब को हम लोग पैरेलल सीरीज में कनेक्ट करेंगे जिसको आप लोग क्या कर सकते हैं 220 वोल्टेज सप्लाई करोगे और जिससे करंट फ्लो करेगा मैक्सिमम 5 एम्पियर। जो पिछले क्वेश्चन में आपको बता दिया गया था कि 132 ओम का हम लोग रजिस्टर लगा रहे थे, यहाँ पर यह भी नहीं बताया गया कि कितने ओम का रजिस्टर लगा रहे हैं। पिछले क्वेश्चन में ये बता दिया था 132 ओम, आपसे पूछा गया था कितने ऐसे लगाएंगे। यहाँ पर आपको अब ये आर भी निकालना है और ये एन भी निकालना है और आपको बोला गया पैरेलल केस में। तो देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन इसीलिए टफ हो जाता है थोड़ा सा और, क्योंकि यहाँ अभी आपको ये आर भी फाइंड आउट करना था। क्यों, मतलब ये कि जो उस केस में हम लोग क्या कर रहे थे, उस केस में हम लोग डायरेक्ट पैरेलल के केस में R equivalent R upon N कर रहे थे। आर हमें दे दिया जा रहा था, आर इक्विवेलेंट हम लोग ओम्स लॉ से निकाल रहे थे, एन की वैल्यू इजीली निकाल ले रहे थे। लेकिन अभी क्या है कि ये वैल्यू भी आपको फाइंड आउट करना है, ये भी नहीं पता है और ये भी नहीं पता है, तब जाकर आपका एन का वैल्यू निकलेगा। अब एक चीज ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आर क्या कांस्टेंट आप कैसे पता करेगा। देखिए यहाँ आपको बोल दिया गया है क्वेश्चन में ही कि वी आर रेटेड, यानी कि जो पावर है 100 वाट की बल्ब है, तो how many lamp ऐसे connected in parallel with each other. 220 volt की विद्युत लाइन पर उपयोग किए जाने वाले बहुत से बल्बों का अनुपात 100 वाट है। यदि 220 वोल्ट लाइन से अनुमत अधिकतम विद्युत धारा 5 एम्पियर है तो इस लाइन पर दो तारों के बीच कितने बल्ब समानांतर श्रेणी में संयोजित किए जा सकते हैं। समझ में आया क्वेश्चन? देखिए ये क्वेश्चन कैसे बनेगा। अब इसके बाद एक और टाइप है जो ये बल्ब फ्यूज होने वाला क्वेश्चन है, जो आपके एनसीईआरटी में भी मिलेगा कि कौन सा बल्ब पहले फ्यूज कर जाएगा, इसको भी समझेंगे। चलिए इस क्वेश्चन को पहले हम लोग बनाते हैं। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया आपको समझिए। क्वेश्चन में ये बोला गया था कि आपके पास बहुत सारे ऐसे बल्ब हैं, ठीक है ना, ऐसे बहुत सारे आपके पास बल्ब हैं, इस प्रकार से आपके पास बहुत सारे बल्ब हैं, dash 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 N bulb है, मुझे नहीं पता कितना, यही आपको बतलाना है। और ये बोला गया कि इसको आप क्या करेंगे, पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, यानी कि इस बल्ब को आप इस प्रकार से पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना। इस प्रकार से क्या करेंगे आप, पैरेलल में करेंगे। अब मुझे ये भी नहीं पता कितना कनेक्शन होगा, एन कनेक्शन है, इस प्रकार से हम लोग कनेक्शन कर दिए, मुझे नहीं पता कितना है इसलिए मैंने एन यहाँ पे रखा है, ये एन है, एन बल्ब मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है ना, एन बल्ब। अब हर बल्ब की अपना रजिस्टर, एक रजिस्टेंस होगी। अब जैसे कि इसकी कैपेसिटी मतलब 100 वाट है, यानी कि सेम बल्ब है, यानी कि इसका भी आर होगा, इसका भी आर होगा, इसका भी आर होगा, इसका भी आर होगा। तो इतना तो आपको पता चल गया है कि जो आर की वैल्यू क्या है यहाँ पर कांस्टेंट है, ठीक है, ये तो आपको इतना पता है ना। यानी अच्छा एक चीज़ ये बतलाइएगा, यहाँ पे आपको क्या पता अभी चला, आर की वैल्यू पता चल गया। यानी अभी एक इस बल्ब को समझिएगा, इस बल्ब के बारे में आपको डिटेल में समझा रहा हूँ, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे समझिएगा। आपको और क्वेश्चन में क्या दिया गया कि इस बल्ब की जो कैपेसिटी है, पी की वैल्यू आपको दे दी गई है 100 वाट, ठीक है। अब इस बल्ब की जो 100 वाट है, ठीक है, इस बल्ब की जो कैपेसिटी है, यहाँ मैं बना रहा हूँ, ठीक है, ये जो बल्ब है इसकी जो पावर है कितना है, 100 वाट है। और इस पे जो वोल्टेज हम लोग सप्लाई कर रहे हैं कितना कितना वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं हम लोग इस पे, हम लोग इस पे वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं कितना, तो 220 वोल्टेज हम लोग इस पे सप्लाई कर रहे हैं, यही कर रहे हैं। देखिए ये आपका क्वेश्चन बोल रहा है, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ। यहाँ देखिए क्वेश्चन बोला गया कि 100 वाट का 220 वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं, 100 वाट का बल्ब है जिसे 220 वोल्टेज आप सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हमें ये बताइए, इसका आप आर, आपको इसका आर पता नहीं है, आर तो पता नहीं है। अब आर क्या आप इसका निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्योंकि आपके पास फॉर्मूला है। पी इक्वल्स टू क्या होता है, पी इक्वल्स टू होता है वी स्क्वायर अपन आर. तो आप इसका आर निकाल लेंगे, क्योंकि देखिए जब बल्ब की कैपेसिटी पता चल जाए, उसकी क्षमता पता चल जाए और उसको जो वोल्टेज सप्लाई किया जा रहा है ये पता चल जा रहा है, तो आप उसका रेजिस्टेंस निकाल लेंगे। P equal to V square upon R से, तो आर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपन पी। तो वी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, वी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 220 गुना 220 अपन पी, पी कितना है, 100 है, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो कर गया, यानी कि 22 का स्क्वायर आ गया यहाँ पे।
आर की वैल्यू कितनी आ गई, 22 का स्क्वायर, 22 का स्क्वायर कितना होता है, 484 है ना जी, 22 का स्क्वायर यही होता है ना, 484 होता है, यस 484 ही होता है। यानी एक बल्ब का आपका क्या हो गया, रेजिस्टेंस वैल्यू आप, आप निकालिए 484, 484। तो अब आपके माइंड में क्या हो रहा होगा, इजी हो गया होगा ये आपका सवाल। यानी जितना भी बल्ब है, यानी एन बल्ब, अभी मुझे नहीं पता कितना बल्ब, हर बल्ब की जो मैंने रेजिस्टेंस निकाली है 484 ओम। क्योंकि अब आप क्या करेंगे, डायरेक्ट पैरेलल, ये आपका कौन सा केस है, समानांतर श्रेणी है, पैरेलल केस है। तो आपको पता है पैरेलल केस में आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू क्या होता है, आर अपन एन होता है। अब आप आर निकाल लिए हैं, आपको एन निकालना है और ये आर इक्विवेलेंट आप आराम से निकाल सकते हैं। आर इक्विवेलेंट आप कैसे निकालेंगे, तो आर इक्विवेलेंट निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला है आपके पास, Ohm's law, V equals to I R, ये आर इक्विवेलेंट होता है। अब यहाँ से आपको वी का वैल्यू दे दिया गया कितना, 220 वोल्टेज, करंट आपको दे दिया 5, यहाँ से आप आर इक्विवेलेंट निकाल लेंगे तो आर इक्विवेलेंट आपका कितना आएगा, पाँच चौके बीस यानी कि 40 ओम, ठीक है, कितना आएगा 40 ओम, पाँच चौके बीस और पाँच चौके बीस, सॉरी चालीस ओम नहीं चौवालीस ओम होगा ना, चौवालीस ओम हो जाएगा। यानी कि आर इक्विवेलेंट कितना आ गया, 44 ओम। तो अब आपका आर इक्विवेलेंट भी निकल गया, तो यहाँ से आप एन की वैल्यू अब आप निकाल सकते हैं आर अपन आर इक्विवेलेंट. तो आर की वैल्यू आपने कितना निकाला, 484 अपन 44, तो क्या होगा इसका, 44 वन ज़ा फोर्टी फोर और चार चौवालीस यानी कि 11, बहुत अच्छा। यानी कि कितना बल्ब है आपके पास, 11 बल्ब। यानी आप ऐसे कितने बल्ब कनेक्ट करेंगे, 11 बल्ब को पैरेलल सीरीज पैरेलल कनेक्शन में कनेक्ट करेंगे, 220 वोल्ट सप्लाई करेंगे, तब 5 एम्पियर मैक्सिमम करंट फ्लो करेगा। समझ में आया? क्वेश्चन क्या बोला था, हम इसको एक बार फिर से डिस्कशन करना चाहेंगे क्योंकि अच्छा सवाल है ये आपके एग्जाम के लिए। अब ऐसे सवाल आपके बहुत मिनिमम केस में ही कि कुछ क्वेश्चन स्टूडेंट इसको बना पाएंगे, बशर्ते कि अगर आप इसको पढ़े नहीं हैं, प्रैक्टिस नहीं किए, पढ़ने के बाद भी ये क्वेश्चन नहीं बनेगा अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया है तो, ठीक है। चलिए इसको करते हैं हम लोग फिर से प्रैक्टिस। क्या हमने कहा है, कहा हमने क्या था, हमने आपको ये कहा कि हमारे पास बहुत सारे बल्ब है, ठीक है। हमने ये कहा कि हमारे पास ऐसे बहुत सारे बल्ब हैं और इस बल्ब को हमने क्या किया है, पैरेलल में, समानांतर में क्या क्या कनेक्ट किया है, ठीक है ना। अब मुझे नहीं पता ऐसे क्या था, तो मैंने dot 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 ऐसे एन बल्ब मैंने कनेक्ट कर दिए, ठीक है। इस प्रकार से मैंने एन बल्ब को क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया। मुझे यही निकालना है कि कितने बल्ब है और इसमें मैंने वोल्टेज कितने सप्लाई किए हैं, 220 वोल्टेज मैंने सप्लाई किए हैं। कितने वोल्टेज मैंने सप्लाई किए हैं, 220 का वोल्टेज हमने सप्लाई किया, ठीक है भाई।
चीज़ें क्लियर आ रही है यहाँ से। अब आपको यहाँ से क्या करना है, करंट निकालना है। आपने कितना करंट निकाला है, I current यहाँ से निकाला है। अब ये आई का भी वैल्यू आपको दे दिया गया पाँच एम्पियर। आपसे ये बोला गया है कि जो बल्ब है, सारा बल्ब सेम है। अब एक जो भी बल्ब है, अब याद यहाँ पे आइए इंपॉर्टेंट चीज, जो ये बल्ब है इस बल्ब की कैपेसिटी दे दी गई कितना, सौ वाट, ठीक है ना। अब ये जो कैपेसिटी सौ वाट है कितने वोल्टेज पे, 220 वोल्टेज पे। मतलब इसका कहने का मतलब क्या है कि इसको 220 वोल्टेज जब तक सप्लाई नहीं करेंगे तब तक ये 100 वाट जूल का काम नहीं करेगा, यानी कि 220 वोल्ट रोटियां इसको देंगे तभी ये 100 वाट का काम करेगा। और 220 वोल्टेज जहां इसको ज़्यादा मिल गया, 221 रोटियां मिल गई, 221 वोल्टेज मिल गया तो ये बल्ब फ्यूज हो जाएगा, क्योंकि इसकी कैपेसिटी है कितना लेने का, 220 वोल्टेज पे ये 100 वाट का आपको रोशनी दे सकता है ये बल्ब। तो अब आइए, तो यहाँ से आपको क्या पता चल गया कि ये तो आपको ये पता चल गया कि यहाँ पर इसकी जो रेजिस्टेंस है ये आर होगी, इसकी भी आर होगी। मैं कलर्स यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ ताकि चीज़ें और आसान होगी। इसकी जो रेजिस्टेंस वैल्यू है ये क्या है, आर है, इसकी भी रेजिस्टेंस वैल्यू आर होगी, इसकी भी आर, क्योंकि बल्ब तो सेम है ना, बल्ब तो सेम हमने यूज़ किया है, यानी एन बल्ब है उसकी रेजिस्टेंस वैल्यू आर है। तो अभी अब आपको पता है ये कैसा कॉम्बिनेशन है, तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है, यानी कि ये समानांतर श्रेणी है। तो आपको पता है कि हम आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू क्या करते हैं, आर अपन एन, क्योंकि आर की वैल्यू सेम है। If R one equals to R two equals to R three dot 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 R N equals to R है, तो आर इक्विवेलेंट कैसे निकालते थे, R equivalent equals to R upon N करते थे। अब आपसे एन की वैल्यू निकालनी है, लेकिन यहाँ पे आपको आर इक्विवेलेंट तो आप, आप आराम से आर इक्विवेलेंट निकाल सकते थे, V equals to I R करते हैं ओम्स लॉ से, तो यहाँ से आप आर इक्विवेलेंट आराम से निकाल लेंगे, कैसे, V अपन आई करके। V की वैल्यू कितनी है, 220 वोल्टेज है, करंट कितना सप्लाई किया गया 5, तो पाँच चौके बीस, पाँच चौके बीस यानी कि चौवालीस ओम, यानी आर इक्विवेलेंट यानी कि जितना भी यहाँ पर बल्ब लगेगा, ये जो बल्ब लगेगा पैरेलल में, उसकी जो रेजिस्टेंस फाइनल जो एक सर्किट बनेगी इसकी इक्विवेलेंट कितनी होगी, चौवालीस ओम होगी, यही होगी। तो ऐसे कितने लगेंगे, तो भाई अब देखिए आर इक्विवेलेंट तो आपने निकाल लिया है, तो आप यहाँ आर इक्विवेलेंट का वैल्यू पुट कर लेंगे। यहाँ से एन निकालना चाहेंगे लेकिन आपके पास आर की वैल्यू नहीं है, तो अब आप क्या करेंगे इस आर को, क्योंकि अगर आप आर निकाल लेते हैं तो फिर आप एन की वैल्यू आराम से निकाल सकते हैं, है कि नहीं। चलिए अब इस आर को निकालते हैं, यानी कि बल्ब का रेजिस्टेंस वैल्यू क्या होगा, क्या आप नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है P इक्वल्स टू क्या होता है, V स्क्वायर अपन आर होता है, तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, V स्क्वायर अपन P हो जाएगा। तो R इक्वल्स टू क्या लिखेंगे, V की वैल्यू कितनी है 220 गुना 220, पावर कितनी है इसकी 100 वाट है, तो दो जीरो से यहाँ कट गया, तो 22 का स्क्वायर करेंगे तो 484 ओम, यानी एक बल्ब का जो रेजिस्टेंस है वो कितना आ गया आपका, वो एक बल्ब का रेजिस्टेंस वैल्यू आ गया आपका 484।
कितना आ गया आपके पास, ये आपका आ गया 484 ओम, ठीक है। ये कितना आ गया 484 ओम। सारे बल्ब का आपने रेजिस्टेंस निकाल लिया 484, क्योंकि एक बल्ब का निकाल लिया तो सारे बल्ब ही सेम है। तो अब हम इस फॉर्मूला से आराम से चीज़ों को कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास आर इक्विवेलेंट भी है, अब आर भी आ गया। तो एन इक्वल्स टू आप क्या कर सकते हैं, आर अपन आर इक्विवेलेंट. तो आर की वैल्यू कितनी है, अभी आपने निकाला 484 और आर इक्विवेलेंट आपने निकाला 44, 44 वन ज़ा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर वन ज़ा फोर्टी फोर, यानी एन इक्वल्स टू ग्यारह बल्ब आप कनेक्ट करेंगे। कौन से कॉम्बिनेशन में, तो पैरेलल यानी कि समानांतर केस में। समझ में आया क्वेश्चन? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दो तीन बार इसको प्रैक्टिस करिएगा तब जाके एग्जामिनेशन हॉल में आप एक से दो मिनट के अंदर, कम से कम दो मिनट लगेगा इस क्वेश्चन को बनाना। ऐसा नहीं कि आप सेकेंडों में मैं बोल दूं, क्योंकि देखिए प्रैक्टिस खोजता है, प्रैक्टिस खोजने के बाद में इसमें आपको टाइम देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये आपका ये सबसे टफेस्ट क्वेश्चन था, अगर कहा इससे पहले वाला क्वेश्चन थोड़ा ईजी है, होप सो कि वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए। लेकिन देखिए आपको मैंने कहा ही था कि पहले कि ये मुक्ति बैच है साइंस से, तो आपका फिर कोई टेंशन वाला होना ही नहीं चाहिए बात कि हर क्वेश्चन के लिए आप तैयार रहिएगा। चलिए ये हो गया आपका टाइप खत्म। अब लास्ट टाइप बचता है, आपसे पूछता है, जब पूछा जाएगा कि कौन सा बल्ब फ्यूज हो जाएगा, ठीक है ना। कहने का मतलब क्या, क्वेश्चन पहले समझते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपको क्वेश्चन को पहले समझना है। क्वेश्चन ये कहता है कि तीन बल्ब है, थ्री बल्ब है जिसको सीरीज में कॉम्बिनेशन, सीरीज कॉम्बिनेशन के साथ आप 400 वोल्ट बैटरी के साथ जोड़ते हैं। देखिए सीरीज केस में लगा है, इसको हम क्या करेंगे, 400 वोल्ट का बैटरी कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। 400 वोल्ट का हमने बैटरी लगा दिया है यहाँ पे। तो इनमें से कौन सा बल्ब फ्यूज हो जाएगा, इसको हम लोग बहुत डिटेल में समझते हैं। चलिएगा इसको कंसेप्चुअली चीज़ों को समझिए, रटने से बढ़िया। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं, चेक करिएगा, आपके एनसीईआरटी में ये क्वेश्चन मिलेगा। क्वेश्चन क्या बोला गया है, चलिए क्वेश्चन को करते हैं, क्वेश्चन पे काम करते हैं। सबसे पहले तीन बल्ब आपको दिया गया, ठीक है ना, तीन बल्ब आपको दिया गया है। तीन बल्ब के साथ आपको क्या बतलाया गया कि जो हर बल्ब है, ठीक है ना, हर बल्ब, ईच बल्ब मैं लिख रहा हूं, ईच बल्ब की जो कैपेसिटी है, पावर जो है वो आपको दे दी गई है 100 वाट, ठीक है ना, 100 वाट। और ये 100 वाट कितने वोल्टेज पे है, तो यहाँ पे वोल्टेज इसका कितना, 220 वोल्टेज है, ठीक है ना, कितना 220 नहीं है 200 है। क्वेश्चन में लिखा हुआ ये मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ये मैं अपने से नहीं लिख रहा हूँ कुछ भी, देखिएगा 200 वोल्टेज है। ये रहा आपका पास क्वेश्चन, देखिए तीन बल्ब है, पहला बल्ब, दूसरा बल्ब, तीसरा बल्ब, जिसकी कैपेसिटी 100 वाट है, ठीक है, कितने में 200। चलिए इसको हम यहीं से क्लियर करते हैं, ज़्यादा बेस्ट होगा आपके पास। देखिए इसके मतलब को समझिए, ये जो आपका पहला बल्ब जो है, यहाँ बोला गया इस बल्ब का जो कैपेसिटी है 100 वाट है, ठीक है ना, कितना है तो 100 वाट है, कितना कैपेसिटी है तो 100 वाट है, समझिएगा। ये पहला बल्ब का कैपेसिटी कितना है, 100 वाट है। ये 100 वाट कहने का मतलब क्या है कि ये 100 वाट तक रोशनी या फिर कह ले तो 100 जूल आप क्या कर सकते हैं, खर्चा कर सकते हैं। कोई व्यक्ति है जो 100 जूल खर्चा कर सकता है, कब? जब उसको 200 रोटी मिलेगा तब। 200 रोटी से कम मिलेगा तो वो 100 जूल काम नहीं कर पाएगा, 200 से ज़्यादा भी मिल जाएगा तो उसका पेट डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो जाएगा। उसी प्रकार ये बल्ब को अगर आप 200 से ज़्यादा अगर सप्लाई कर देते हैं, जैसे कि आप 210 दे दिए, 201 दे दिए, 300 वोल्टेज सप्लाई कर दिए, तो ये बल्ब क्या हो जाएगा, फ्यूज हो जाएगा। समझ में आ गया? तो यानी कि अब आपको बस ये समझना है कि इसका जो वोल्टेज सप्लाई है मैक्सिमम कितना है, 200 तक वोल्टेज ये ले सकता है, जिसमें आपको 100 वाट का आपको क्या कर सकता है, पावर इसकी है। अब ये दूसरा बल्ब में ये बतलाया गया है कि इसका भी 200 वोल्ट कैपेसिटी है, जिसपे आपको 500 वाट का ये क्या कर सकता है, पावर इसकी कैपेसिटी है। तीसरे बल्ब में बोला गया 200 वोल्ट पे ये 200 वाट तक, यानी कि दोनों की जो तीनों की सॉरी जो क्षमता है, वोल्टेज सप्लाई है, ये 200 वोल्टेज तक काम कर सकता है। अगर इसे 200 वोल्टेज से ऊपर मिलेगा सप्लाई तो ये क्या करेगा, बल्ब फ्यूज हो जाएगा। समझ में आया? तो अब आपको क्वेश्चन यही पूछा गया है कि इनमें से कौन सा बल्ब फ्यूज हो जाएगा। तो कौन सा बल्ब फ्यूज आएगा? अगर इस बल्ब को 200 वोल्टेज से ज़्यादा मिल जाए, B2 को 200 से ज़्यादा वोल्टेज मिल जाए, B3 को 200 से ज़्यादा वोल्टेज मिल जाए, ठीक है, यही आपका यही कंसेप्ट आपको यूज करना है। तो अब ये कैसे यूज करेंगे कि कौन से बल्ब को 200 से ज़्यादा मिल रहा है? समझिए क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन को, क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है इसको आप समझिएगा। ये क्वेश्चन था, आप क्वेश्चन समझे, फिर से क्वेश्चन को समझिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है एनसीईआरटी में, ये आपके ग्रुप डी वगैरह एग्जाम में पूछा गया है बहुत बार। देखिए क्वेश्चन ये बोला गया आपके आपके पास तीन बल्ब है, ठीक है, इसे तीनों बल्ब को क्या किया गया, सीरीज में कनेक्ट किया गया। देखिए सीरीज और पैरेलल, सीरीज है इसलिए ये टफ है, पैरेलल बोलता तो बहुत ईजी हो जाता। इसकी जो कैपेसिटी है ये कितनी है, 100 वाट है, लेकिन ये 100 वाट कैपेसिटी कब है, जब इसको वोल्टेज मिल रहा है 200 वोल्टेज। इसकी पावर जो है 50 वाट है, कब है, जब इसको वोल्टेज मिल रहा है कितना, 200, ठीक है, 200 वोल्टेज इसका मैक्सिमम है। इसका पावर 200 वाट है, लेकिन कब है, जब इसको वोल्टेज मिल रहा है कितना, 200। क्लियर, कितना मिल रहा है, 200। देखिए यहाँ पे सब में 200 ही है, 200 200 200, ठीक है। ये आपका बल्ब वन हो गया, ये आपका बल्ब टू हो गया, ये आपका बल्ब थ्री हो गया। इसको बोला गया कि सीरीज के साथ कनेक्शन कर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे आप जो वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं इसको सीरीज में, देखिए यहाँ लिखा गया सीरीज कॉम्बिनेशन के साथ तीन बल्ब को सीरीज कॉम्बिनेशन के साथ 400 वोल्ट बैटरी के साथ जोड़ते हैं। यानी जो बैटरी कनेक्ट किए हैं आपने, ये जो आपने बैटरी कनेक्ट किया है ये कितने वोल्टेज का है, 400 वोल्टेज का आपने बैटरी कनेक्ट कराया। अच्छा ये कैसा सीरीज है, तो आपको पता है ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है। सीरीज कॉम्बिनेशन में मुझे ये बतलाइए क्या कांस्टेंट होता था, तो करंट कांस्टेंट होता है, यानी कि यहाँ से करंट आपका निकलता था तो यहाँ से जो करंट पास होगा वही करंट इस बल्ब से भी पास होगा, वही करंट इस बल्ब से भी पास होगा। लेकिन क्या चेंज हो रहा था, तो यहाँ पे चेंज हो रहा था आपका क्या, वोल्टेज।
क्या चेंज हो रहा था आपका? वोल्टेज चेंज हो रहा था। यानी कि यहाँ पर जो वोल्टेज होगा बल्ब वन में V1 होगा, यहाँ पर जो वोल्टेज होगा V2 होगा और इस बल्ब थ्री में वोल्टेज कितना होगा? V3 होगा। अब याद रखिएगा जो बल्ब वन है, ठीक है ना, ध्यान से सुनना है, इसकी जो मैक्सिमम वोल्टेज कितनी है लेने की 220 वोल्टेज, और जो V1 का जो वैल्यू आना चाहिए कितना, 200 वोल्ट या 200 से कम। अगर 200 से ज़्यादा आ गया, V1 अगर ग्रेटर देन 200 वोल्टेज ज़्यादा हो गया तो ये बल्ब क्या हो जाएगा आपका, फ्यूज हो जाएगा। सेम उसी प्रकार इस बल्ब टू में भी जो V2 की वैल्यू होनी चाहिए वो लेस देन 2200 या इक्वल टू 200 वोल्टेज होना चाहिए। अगर 200 से ज़्यादा होगा तो ये बल्ब फ्यूज हो जाएगा। सेम बल्ब थ्री में भी बोला गया कि 200 वोल्टेज ही मैक्सिमम, अगर इसका V3 value greater than 200 voltage हो गया तो ये भी फ्यूज हो जाएगा। समझ में आ गया ना? तो अब कैसे फ्यूज होगा ये आपको समझ में आ गया। अब आपको पता करना है कि इसको जो वोल्टेज मिलेगा वो कैसे हम पता करेंगे कि इसको ज़्यादा मिल रहा है या फिर 200 वोल्टेज तक ही मिल रहा है तो ये फ्यूज नहीं करेगा। सिंपल सा कंसेप्ट है, आराम से आप इसको निकालेंगे। अब इसको बस समझते चलिएगा, चीज़ें बहुत ही आसान है यहाँ से। ये तो आपको समझ में आ गया, पूरा बेसिक चीज़ आपको मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया। अब एक चीज़ आपको ये पता होना चाहिए कि मैंने बताया कि नहीं बताया मुझे नहीं पता, लेकिन मैं यहाँ बतलाता हूँ। देखिए सीरीज़ के केस में क्या होता है, सीरीज़ के केस में क्या होता है आपका, सीरीज के केस में क्या होता है आपका, जो आप आ, आपकी जो यहाँ पर आपका जो रेजिस्टेंस वैल्यू होता है ना, यानी कि जो रेजिस्टेंस है आर वन है, are to है और जो आर थ्री है, हाँ आर थ्री है, इसकी जो रेशियो होती है, ठीक है ना, और जो करंट की जो रेशियो होती है, माफ़ करिएगा, जो वोल्टेज की जो रेशियो होती है, जो वोल्टेज की रेशियो होती है वो सेम होती है। क्या मैंने बोला ये आपको नहीं समझ में आया होगा, ठीक है, मैंने क्या बोला ये आपको नहीं समझ में आया होगा। ये बोला, अभी आप एक चीज ये बतलाइए, V equals to क्या होता है, I R होता है, होता है ना सीरीज के केस में, ठीक है ना, सीरीज के केस में आप जो आर इक्विवेलेंट निकाल लेते हैं, ये कैसे निकालते हैं, R one plus R two plus R three करते हैं, यही करते हैं। लेकिन जब आप पैरेलल के केस में आप जब आर इक्विवेलेंट निकालते हैं तो आप क्या करते हैं, वन बाय आर इक्विवेलेंट करते हैं, हाँ। उसके बाद आप क्या करते हैं, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three करते हैं, यही करते हैं। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में जो आपका रेजिस्टेंस गिवन होगा, जिस रेशियो में गिवन होगा, उस रेजिस्टेंस में जो वोल्टेज सप्लाई भी सेम रेशियो में होता है। मतलब ये कि जो पहला बल्ब है, ये बल्ब वन मैं लिख रहा हूँ, ये बल्ब टू मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ये बल्ब थ्री लिख रहा हूँ, इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू मैं यहाँ लिख रहा हूँ, इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू फोर ओम है, इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू आठ ओम है, और इसकी रेजिस्टेंस मत दो ही ले रहा हूँ, ठीक है ना, ताकि कंफ्यूजन ना हो, दो ओम है, आठ ओम है। तो ये आपका क्या, इसका जो बल्ब वन और बल्ब टू का आप हमें रेजिस्टेंस का रेशियो बतलाइएगा, आर वन और are to इसका रेशियो क्या है, फोर इस टू एट इसको आप कट करेंगे, यानी कि कितना आया ratio one is to two, यानी कि इस पे जो वोल्टेज का भी जो रेशियो होगा ना, we one is to जो we to होगा वो भी कितना होगा, वन इस टू टू ही होगा। ये सीरीज के केस का याद रखना है आपको। पैरेलल केस में जस्ट अपोजिट हो जाता है, उसको अभी आपको नहीं लेना क्योंकि पैरेलल वाला में आप आरा-, आराम से पता कर लीजिएगा बल्ब फ्यूज कौन होगा। ये क्लियर हुआ। तो आपको मैंने ये आप बताना चाहा कि सीरीज के केस में जो रेजिस्टेंस का रेशियो होता है, हाँ, जो रेजिस्टेंस का रेशियो होता है सेम रेशियो आपका वोल्टेज का भी होता है। अब एक मैं बल्ब थ्री ले ले रहा हूँ जिसका रेजिस्टेंस बारह ओम है, तो आप हमें ये बताइए R one is to R two is to R three का रेशियो कितना आएगा, चार से इसको काटिए तो कितना आएगा one is to two is to three. तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक है ना, ये कैसा कॉम्बिनेशन है, सीरीज कॉम्बिनेशन है। सीरीज कॉम्बिनेशन में मैंने बतलाया था कि जो रेजिस्टेंस का रेशियो होता है वही वोल्टेज का भी रेशियो होता है। तो वोल्टेज का भी रेशियो क्या आएगा, one is to two is to three आएगा। क्लियर है, ये कंसेप्ट क्लियर हुआ, समझ में आया चीज को। चलिए देखिए इसके अलावे भी आप अप्रोच कर सकते हैं, लेकिन ये बेस्ट अप्रोच है एग्जामिनेशन में कि आप सेकेंडों में क्वेश्चन को बना पाए, फ्यूज वाला सवाल को। तो अब आइए यहाँ पे, इतना परेशान नहीं होइएगा, ये क्वेश्चन को हम समझा रहे हैं इसलिए इतना टाइम ले रहे हैं कि चीज़ें कैसे काम कर रही है, ठीक है ना, अदरवाइज बहुत आराम से चीज़ों को किया जा सकता है। अब आगे का अप्रोच सीखते हैं। ये आपको सीरीज वाला कॉम्बिनेशन समझ में आ गया। अब देखिए ये अगर नहीं यूज़ करिएगा ना तो जो कंसेप्ट, जो बेसिक कंसेप्ट है जो सब यूज़ करते हैं उससे आपका क्वेश्चन बहुत ही क्रिटिकल हो सकता है, लेंदी बन सकता है, उसको भी हम बतला देंगे, लेकिन पहले ये समझिए जो बेस्ट अप्रोच है। तो वोल्टेज अब हम लोग निकालते हैं रेजिस्टेंस का रेशियो वगैरह सब कुछ निकालते हैं, यानी कि अगर हम रेजिस्टेंस का रेशियो निकाल लेंगे तो हम वोल्टेज का भी रेशियो निकाल लेंगे। चलिए अब हमें एक चीज़ बतलाइए, क्या आप हमें बतला सकते हैं, क्या बतला सकते हैं, क्या आप इस बल्ब का आर वैल्यू बतला सकते हैं आर वन, क्या इस बल्ब का are to बतला सकते हैं, इस बल्ब का रेजिस्टेंस वैल्यू आप हमें बतला सकते हैं? बिल्कुल बतला सकते हैं। कैसे? क्योंकि आपको पता है पी इक्वल्स टू क्या होता है, we square upon are होता है। अब यहाँ से आप आर निकाल लीजिएगा क्योंकि आपको पी और भी दोनों पता है, तो आर वन आप कैसे निकालेंगे, आर वन निकालेंगे, पी पता है और भी पता है, तो भी आर वन कैसे, भी का वैल्यू कितना है आपका दो सौ है, दो सौ बटे दो सौ बटे पावर कितना है सौ है, ठीक है, यही है। तो ये दो जीरो कट गया, दो दूनी चार सौ, यानी आर वन की वैल्यू इसकी कितनी आई, पहला बल्ब का रजिस्टेंस चार सौ आया। उसी प्रकार are to भी निकालेंगे, are to कैसे निकलेगा, आर कैसे निकलेगा, we square upon P करके। तो आर ये जो बल्ब टू का जो है are to हम लोग निकालेंगे तो भी कितना है दो सौ है, दो सौ गुना दो सौ, पावर कितनी है पचास है, ठीक है। तो पचास से जीरो कट गया, पाँच के बीस, चार दूनी आठ सौ ओम आ गया, यानी कि are to की वैल्यू कितनी आ गई आठ सौ ओम आ गई। Next R three, R three भी निकाल लेंगे we square upon P करके, भी कितना है दो सौ है और पावर कितना है इसका दो सौ है, ठीक है, तो दो सौ करने यानी कि दो सौ ओम आ गया।
क्लियर है? यानी आप तीनों बल्ब का रेजिस्टेंस वैल्यू निकाल लिए, यानी कि आप अगर तीनों बल्ब का रेजिस्टेंस वैल्यू निकाल लिए तो वोल्टेज भी निकाल लेंगे आराम से। तो देखिए तीनों बल्ब का रेजिस्टेंस कितना आया, एक का 400, 800, 200, ठीक है ना। तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ आर वन का 400 है, आर टू का 800 है और इसका 200 है। इसका रेशियो अगर मैं निकालूँ, दो जीरो से ये दो जीरो कट गया और दो से अगर हम इसको काटते हैं, दो एकम दो, दो चौके आठ, दो दूनी चार, यानी कि रेशियो कितना आएगा two is to four is to one. और यही रेशियो क्या होगा, वोल्टेज का भी होगा, two is to four is to one का होगा, ठीक है। अब ये इसलिए आसान हो जा रहा है इस सवाल को इस तरह से बनाने से, क्योंकि देखिए अब आपको पता है कि जो वोल्टेज आपको टोटल कितना दिया आपने, 400 वोल्टेज दिया। अब ये 400 जो वोल्टेज आपने सप्लाई किया है किस रेशियो में, two is to four is to one. अब बस यहाँ से मैथ है, अब आपकी मैथ कितनी स्ट्रांग है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। यानी कि 400 जो वोल्टेज सप्लाई किया गया है इस रेशियो में, क्योंकि देखिए इसका वोल्टेज we one है, ये we one क्या है रेशियो में, टू वोल्टेज टू रेशियो में आएगा, we to किस रेशियो में आएगा, फोर रेशियो में आएगा, वी थ्री क्या आएगा, वन रेशियो में। यानी कि तीनों को जोड़िए, चार दो छः एक सात, चार दो चार छः एक सात, यानी सात को डिवाइड किया गया 400 वोल्ट में, यानी एक का वैल्यू कितना आएगा 400 अपन सात आएगा आएगा। तो दो को आप यानी कि we one value, ये आपका क्या है we one है, तो we one value कितना आ जाएगा, we one को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए चार सौ बटे सात, तो दो यानी कि we one का वैल्यू क्या आ गया, दो गुना चार सौ बटे सात, यानी कि कितना आ गया आठ सौ बटा सात वोल्ट आ गया ये, ठीक है, ये we one आया। उसी प्रकार we to भी आप निकाल लेंगे, we to कितना होगा, we to में यहाँ पे मल्टीप्लाई कीजिए चार सौ बटे सात, यानी कि चार गुना चार सौ बटा सात। ये वैल्यू थोड़ा क्रिटिकल है इसलिए थोड़ा कैलकुलेटिव हो रहा है, अदरवाइज एग्जाम में इजी वैल्यू रहेगा, सोलह सौ बटे सात। और देन आप इसका निकालिए we three, we three भी कैसे निकालेंगे आप, आराम से चार सौ बटे सात मल्टीप्लाई करेंगे, तो चार सौ बटे मल्टीप्लाई कर देते हैं we three को भी, तो यहाँ से we three हम निकाल ले रहे हैं, we three, ठीक है। We three की वैल्यू कितनी है, वन से मल्टीप्लाई करना है इसको, तो वन इंटू फोर हंड्रेड बटे सात, ठीक है। अब इसका कैलकुलेशन करिए, इसको कैलकुलेशन करेंगे तो we one का वैल्यू यहाँ मैं लिख रहा हूँ सात एकम सात और आठ सौ को सात सौ डिवाइड, सात एकम सात दस, सात एकम सात, सात चौके अट्ठाईस, दो बीस, सात दूनी चौदह वोल्ट, ठीक है। We to की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सात दूनी चौदह बीस, सात दूनी चौदह साठ, सात अट्ठे छप्पन चार, सात पचे बीस वोल्ट, ठीक है। We three की वैल्यू निकालिए, अब we three की वैल्यू कितना आ जाएगा, चार सौ बटे सात है ये, ठीक है ना, तो सात चौके अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, पचास, सत्ते सत्ते उनचास, एक, यानी कि इतना वोल्ट। क्या आया इसका मतलब, यहाँ मैं अब लिख रहा हूँ, देखते चलिएगा, we one we to का वैल्यू यहाँ लिख रहा हूँ, यहाँ मैं we one we to का वैल्यू निकला हूँ, आप, आप चेक करते चलिएगा कि कौन सा बल्ब फ्यूज होगा। We one का वैल्यू यहाँ लिख रहा हूँ, we to का वैल्यू यहाँ लिख रहा हूँ, we three का वैल्यू लिख रहा हूँ। We one का कितना आया है, एक सौ चौदह दशमलव दो वोल्ट, एक सौ चौदह दशमलव दो वोल्ट सप्लाई किया जा रहा है। We to को सप्लाई किया जा रहा है दो सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच वोल्ट, ठीक है, दो सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच वोल्ट। और we three को कितना सपोर्ट किया जा रहा है, संतावन दशमलव एक वोल्ट। कितना किया जा रहा है, संतावन दशमलव एक वोल्ट, ठीक है। ये आगे आपने निकाल लिया, हर वोल्टेज, हर बल्ब के कितना वोल्टेज आ रहा है ये आपने निकाल लिया। अब देखिएगा ये जो बल्ब जो वन है आपका, ये बल्ब वन जो है आप इसको कितना वोल्टेज दे रहे हैं, एक सौ चौदह दशमलव दो वोल्ट। बल्ब टू को कितना दे रहे हैं आप, दो सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच वोल्ट। बल्ब थ्री को दे रहे हैं fifty seven point one volt. अब ये बल्ब की कैपेसिटी कितनी है, 200 कैपेसिटी है, देख सकते हैं, मिल रहा है कितना, 114। तो ये आराम से काम करेगा, फ्यूज नहीं होगा, यानी ये बल्ब टक्का टक चलेगा। बल्ब थ्री देखिए, इसकी कैपेसिटी कितनी, 200 वोल्ट लेने की, 200 रोटी खाने का आप दे रहे हैं संतावन रोटी, ये भी टकाटक चलेगा। बल्ब थ्री की कैपेसिटी 200 रोटी खाने आप दे रहे हैं दो सौ अट्ठाईस, डाइजेस्टिव सिस्टम खराब, बल्ब ये फ्यूज हो जाएगा, यानी कि कौन सा बल्ब फ्यूज होगा, सेकेंड बल्ब आपका फ्यूज हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया। ये देखिए सीरीज के केस में इतना आपका कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ये कैलकुलेशन मांगता है आपसे, विदाउट इतना कैलकुलेट किया। हाँ, लेकिन ये है कि कैलकुलेशन थोड़ा टिपिकल हो गया, रीजन ये है कि ये हमने डाटा थोड़ा सा टिपिकल ले लिया, एग्जाम में अच्छा डाटा लिया जाएगा जो ईजिली आपका कैलकुलेशन हो जाए, मतलब एलसीएम जो आप लेंगे वो आराम से काम कर जाएगा, इसीलिए, ठीक है ना। तो इसलिए उतना परेशान नहीं होना कैलकुलेशन को लेकर के कि उतना ज़्यादा टिपिकल आ जाएगा कैलकुलेशन, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है भाई। तो चलिए यहाँ पे आपका ये चीज़ें क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं दूसरा क्वेश्चन पैरेलल के केस में, ये तो हो गया सीरीज के केस में। बस एक चीज़ ये ध्यान रखना है आपको, क्या यहाँ पे ध्यान रखना है आपको कि सीरीज के केस में मैंने आपको ये कंसेप्ट दिया था कि जो सीरीज के केस में जो रेजिस्टेंस का जो रेशियो होता है, ठीक है, सेम रेशियो आपका वोल्टेज का भी होता है, क्लियर है। अब लेकिन पैरेलल के केस में ना ये इजी हो जाएगा, क्यों इजी हो जाएगा इसको भी आप समझ लीजिए एक बार। देखिए इजी होने के पीछे का रीजन को आप समझ लीजिए। अब यही तीन बल्ब को मैं ले रहा हूँ, ठीक है ना, सेम बल्ब होगा ये आपके पास, लेकिन इसको हम लोग अब क्या कर रहे हैं, पैरेलल में कनेक्ट कर रहे हैं। देखिएगा अब इसको हमने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है, हमने मान के चलते वही सेम वोल्टेज 400 वोल्टेज हमने सप्लाई कर दिया है। अब पैरेलल के केस में आपको क्या पता है, पैरेलल के केस में आपको पता है कि आपका वोल्टेज कांस्टेंट होता है, है ना, वोल्टेज कांस्टेंट होता है। अब यहाँ मैं दो चार सौ वोल्टेज है ना, यहाँ पे 400 नहीं लेता हूँ, पहले मैं पहले वाला फिगर यहाँ लिख देता हूँ। इसकी जो कैपेसिटी है कितनी है, पावर जो है इसकी 100 वाट है, ठीक है, और इसकी कैपेसिटी वोल्टेज कितनी थी, 200 वोल्टेज थी, ठीक है। अब इसकी जो कैपेसिटी है, क्षमता है, मान के चलते हैं ये 50 वाट है, और इसकी वोल्टेज जो कैपेसिटी है मान के चलते हैं ये आपका कितना है, 240 है, ठीक है। और इसकी जो पावर है ये है आपकी 50 वाट, हम्म, और इसको जो वोल्टेज, ये भी मतलब कैपेसिटी इसकी क्षमता यही है, और इसको जो वोल्टेज मिल रहा है, इसको जो वोल्टेज, इसका जो मैक्सिमम वोल्टेज काम करने पे है क्या है, क्या हो सकता है, आ, मान के चले इसका हम अगर ले लेते हैं 220, ये हमने लिया 200, 240, और ये ले ले रहे हैं हम लोग क्या ले ले ये भाई, देखिए गर्मी इतना लग रहा काम नहीं कर, मान लेते हैं ये वोल्टेज ले लेते हैं कि ये 200 वोल्टेज, 200 नहीं 200 तो ले लिए, ये मान के चलते हैं ये 180 वोल्टेज हम ले रहे हैं, ठीक है ना। ये हम लेते हैं 150 वोल्टेज, 150 वोल्टेज इसका मैक्सिमम है सप्लाई पे, ये 50 वाट कैपेसिटी है, 240 पे इसका 50 वाट कैपेसिटी है, 200 पे इसका 100 वोल्ट कैपेसिटी है। आपको पता है पैरेलल के केस में वोल्टेज कांस्टेंट होता है। मैंने यहाँ पर जो वोल्टेज सप्लाई किया 200 वोल्ट सप्लाई किया। अब देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो पैरेलल के केस में ईजी बना देता है सवाल को, क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ 200 वोल्टेज है तो यहाँ पर भी जो वोल्टेज होगा सेम 200 वोल्टेज ही यहाँ पर भी जाएगा, यहाँ पर भी वोल्टेज कितना जाएगा 200 ही जाएगा, यहाँ पर भी कितना जाएगा 200 ही जाएगा। अब देखिए 200 वोल्टेज पे ये दो बल्ब सर्वाइव कर जाएगा, मैक्सिमम लिमिट है इसका 200 वोल्टेज। लेकिन इसका क्या है देखिए ये इसको हम 200 दे रहे हैं, इसकी कैपेसिटी क्या है 240 है, तो ये भी अपने आप को सर्वाइव कर लेगा। अब देखिए इस तीसरे बल्ब को, इसको मैक्सिमम 150 रोटी खाने की है, इसको मिल रहा 200, तो ये तीसरा बल्ब क्या हो जाएगा, ये तीसरा बल्ब आपका फ्यूज हो जाएगा। समझे? ये कुछ नहीं इसमें बनाना, पैरेलल अगर आपके एग्जाम में पूछ लेगा दे करके कौन सा बल्ब फ्यूज है तो बहुत मजे वाली बात है। आप देखेंगे कि आप जो वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि पैरेलल के केस में क्या होता है आपका वोल्टेज क्या होता है, आपका विभवांतर कांस्टेंट होता है, विभव कांस्टेंट होता है। तो 200 वोल्ट तो यहाँ भी जाएगा 200 वोल्टेज, यहाँ भी जाएगा 200, यहाँ भी जाएगा 200। ये 200 वोल्टेज मैक्सिमम पे आपका 100 वाट दे सकता है, ये 240 रोटियां खा सकता है, ऐसा सोचिए। तो 200 ही दे रहे हो तो आराम से डाइजेस्ट करिए, 150 ही खा सकता है, तो भाई फ्यूज होगा यही ना। अब चलिए इसका जो क्वेश्चन हम लोग ले ले रहे हैं, जो क्वेश्चन दिया गया उस पर आपको बना लीजिए तो चीज़ें आसान हो जाएगी। बाकी आप इस पर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इसी वीडियो को आप दो बार तीन बार देख लीजिए ना, चीज़ें आराम से आप कर लीजिएगा, कोई दिक्कत होगा नहीं मेरे ख्याल से। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा रहा है, कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है उसको देखिएगा। ये तो हो गया आपका सातवां नंबर वाला क्वेश्चन, कौन सा बल्ब फ्यूज करेगा। अब आपको समझ में आ गया कि जो दूसरा तीसरा जो बल्ब था, माफ करिएगा दूसरा बल्ब फ्यूज कर रहा था यहाँ पे। चलिए आठवें सवाल में, which bulb will get fuse if both bulbs are connected in parallel. समानांतर श्रेणी में अगर आप जोड़ते हैं इन दोनों बल्ब को, अब देखिएगा इसको हम लोग जोड़ते हैं, बनाते हैं इसको। आपके पास जो दो बल्ब है, कौन सा बल्ब फ्यूज करेगा भाई, ठीक है, यही बताना। तो ये इजी है क्यों, क्योंकि यहाँ पर आपको बोल दिया गया पैरेलल केस, तो दो बल्ब हम लोग यहाँ पर जोड़ दे रहे हैं विभवांतर में, समा सॉरी समानांतर में, इस प्रकार से, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, बल्ब को समानांतर में जोड़ दिए। कितना वोल्टेज सप्लाई किया गया, 400 वोल्टेज सप्लाई किया गया, तो हम लोग यहाँ पे 400 वोल्टेज सप्लाई कर देते हैं। अब ये कैसा केस है, तो ये आपका पैरेलल का केस है, तो पैरेलल के केस में क्या होता है, आपका वोल्टेज कांस्टेंट होता है। अब हम लोग डाटा लिख ले रहे हैं सारे बल्ब का जो कैपेसिटी है वो कितना है, तो ये बल्ब का आपको दे दिया गया है 100 वाट 220, यानी कि इसकी जो कैपेसिटी है 100 वाट की क्षमता है, कब, जब इसको 200 220 वोल्टेज मिलता है तब, ठीक है ना, यानी कैपेसिटी इसके पास कितनी है, 220 वोल्टेज की। सेकेंड बल्ब की कैपेसिटी कितनी है, 100 वाट इसकी क्षमता है, लेकिन कितने वोल्टेज पे, 240 वोल्टेज पे, ठीक है। दिक्कत है कहीं? कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे, अब यहाँ पर क्या वोल्टेज आएगा, यहाँ पर जो वोल्टेज आएगा और यहाँ पर वोल्टेज क्या आएगा, ये पैरेलल केस में है तो यहाँ पे 400 है तो यहाँ भी आपको कितना मिलेगा, 400 वोल्टेज मिलेगा, और यहाँ पर भी कितना मिलेगा, 400 वोल्टेज मिलेगा। अब बतलाइएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, इस बल्ब की कैपेसिटी थी 220 वोल्टेज, यानी 220 रोटी खाने के आप 400 दे रहे थे, इसका डाइजेस्टिव सिस्टम खराब, यानी कि ये बल्ब फ्यूज, ठीक है। चलिए अब आइए, इस बल्ब की कैपेसिटी है 240 वोल्टेज, 240 रोटी खाने के आप खिला रहे 400, यानी ये भी बल्ब फ्यूज, यानी इस केस में आपका दोनों बल्ब क्या होगा, दोनों बल्ब ही आपका फ्यूज हो जाएगा। तो देखिए यही है आपका, अगर पैरेलल केस पूछ ले तो ये बहुत आसान हो जाता है, यहाँ पे आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आप देख लेंगे कि वोल्टेज सप्लाई और बल्ब की जो क्षमता है वोल्टेज लेने की, किस वोल्टेज पे वो अपना मैक्सिमम कैपेसिटी देगा, बस वो चेक करेंगे, आप बना लेंगे। बाकी सीरीज के केस में आपने देखा कि दोनों तीनों बल्ब, चाहे जितना भी बल्ब होगा आपके पास, उस बल्ब का पहले आपको आर वैल्यू निकालेंगे आराम से, इसकी आर वैल्यू आप आराम से निकाल पाएंगे, P equals to V square by R कर लेंगे। आपको पता है सीरीज के केस में क्या है कि जो रेजिस्टेंस का रेशियो होगा, ठीक है, वही रेशियो में आपका वोल्टेज का भी डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो आप यहाँ से सबसे पहले हर का बल्ब का वोल्टेज निकाल लेंगे, देन आप चेक कर लेंगे कि ये 200, इसका भी 200, 200 पे कितना अधिक है या कितना कम आ रहा है। जो ज़्यादा वोल्टेज सप्लाई आ रहा होगा जिस बल्ब पे, वो बल्ब फ्यूज हो जाएगा। बस यही करना, बाकी इसको प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि अब हम एक लास्ट सेशन लेंगे लंबा सा, जो ये हो गया भाई न्यूमेरिकल सेशन पूरा इलेक्ट्रिक पावर का खत्म हो गया, जितने क्वेश्चन बन सकते थे जो आपके यूट्यूब पे आऊँगा लेकर के, सारे सर्किट वगैरह भी जो आपके बचे हैं बना वो भी कराऊंगा, तो वहाँ से भी आप कर लीजिएगा, ठीक है। काफ़ी लंबा लेक्चर हो गया, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।